हेलो बच्चों, कैसे आप लोग? तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने cbse का accounts का Sample Paper सॉल्व करना शुरू किया था, जो कि आपके 2023 के एग्जाम्स के लिए रिलीज किया गया है। अभी तक हम लोगों ने सारे 1 मार्कर्स एंड 3 मार्कर्स सॉल्व कर लिए थे जो आपके पार्ट ए के हैं, यानी हमने अप टू क्वेश्चन नंबर 20 सॉल्व कर लिया था। आज की वीडियो में हम लोग अपना पार्ट ए का पार्ट ए का बैलेंस पोर्शन सॉल्व करेंगे, यानी कि आपके सारे 4 मार्कर्स एंड 6 मार्कर्स जो क्वेश्चन हैं पार्ट ए के, वो सारे हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पढ़ते हैं। Altor Limited was registered with an authorized capital of rupees 4 crores divided into 25 lakh equity shares of rupees 10 each and one lakh fifty thousand nine percent preference shares of rupees 100 each. तो टोटल ऑथराइज्ड कैपिटल कंपनी की कितनी थी? 4 करोड़। और डिवाइडेड कैसे कैसे थी? कुछ इक्विटी शेयर्स में, कुछ प्रेफरेंस शेयर्स में। मतलब इक्विटी शेयर्स की भी अपनी ऑथराइज्ड कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर्स की भी अपनी ऑथराइज्ड कैपिटल है। इक्विटी शेयर्स में उसने बोला 25 लाख शेयर्स हैं और रुपीस 10 ईच, तो ये 2.5 करोड़ हो गया। और प्रेफरेंस शेयर्स में उसने बोला 1.5 लाख प्रेफरेंस शेयर्स है ऑफ रुपीस 100 ईच, तो ये 1.5 करोड़ हो गया। तो 2.5 प्लस 1.5 दैट इज 4 करोड़। फिर आगे कहता है the company issued 8 lakh equity shares for public subscription at 20% premium, payable 3 rupees on application, 7 rupees on allotment including premium and balance on call. तो एक काम करते हैं, इसका ब्रेकअप बना के चलते हैं यहाँ पे। तो हमने 10 रुपए के जो शेयर्स थे वो इशू करे, 20% प्रीमियम मतलब 2 रुपए के प्रीमियम पे, है ना, 2 रुपए का प्रीमियम है 20%। इसका ब्रेकअप उसने कैसे कैसे दिया, 3 टुकड़ों में ही हम लोग मंगवाने वाले हैं। तो 3 रुपए एप्लीकेशन पे है, 7 रुपए अलॉटमेंट पे है, बट इंक्लूडिंग प्रीमियम। तो इसका ब्रेकअप कैसे मैं बोल सकता हूं, 5 प्लस 2, 5 रुपीज फेस वैल्यू के, 2 रुपए प्रीमियम के। अब बैलेंस है ऑन कॉल, तो बैलेंस कितना हो गया, बैलेंस बच गया आई थिंक 2 रुपए, है ना। तो ये ऐसे इसका ब्रेकअप हो गया। अच्छा, public applied for 10 lakh shares, तो हमने इशू करे कितने, 8 लाख शेयर्स। पब्लिक ने अप्लाई कर दिया 10 लाख शेयर्स के लिए, दैट मींस यहां पे क्या हो गया, ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया, ओवर सब्सक्रिप्शन। तो अब हमने क्या किया ओवर सब्सक्रिप्शन का, excess applications were sent letters of regret. इसका मतलब एक्सेस एप्लीकेशन जो 2 लाख शेयर्स की थी उनको हमने रिजेक्ट कर दिया, उनको हमने पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया, मतलब कोई प्रोराटा नहीं, कुछ नहीं, सीधा हमने उठा के रिजेक्ट कर दिया। ऑल राइट, All the dues on allotment received except on 15,000 shares held by Sanju. तो अलॉटमेंट पे देखो ध्यान से पढ़ना क्या बोला है, all the dues on allotment, मतलब अलॉटमेंट का हमें सारा पैसा मिल गया, अलॉटमेंट का हमें सारा पैसा मिल गया except on 15,000 shares held by Sanju. तो 15,000 शेयर्स के अलावा हमें अलॉटमेंट का सारा पैसा मिल गया, ठीक है। चलिए अच्छा, another shareholder Rocky paid his call dues, uh, along with allotment on his holding of 25,000 shares. तो कह रहा है एक रॉकी था जिसके पास कितने शेयर्स थे, 25,000 शेयर्स थे, उसने अलॉटमेंट के साथ ही अपना कॉल का भी पैसा दे दिया। तो इतना पढ़ के क्या आपको ये हिंट मिल पाया क्या कि कंपनी ने इसका मतलब अभी तक कहां तक कॉल किया हुआ है पैसा, सिर्फ अलॉटमेंट तक उसने कॉल कर रखा है कंपनी ने, कॉल मनी अभी कंपनी ने मंगवाई ही नहीं है, सिर्फ कॉल, अ, अलॉटमेंट तक हमने कॉल कर रखा है, कॉल मनी ने, अ, कॉल मनी अभी तक हमने मंगवाई नहीं है। I hope ये लैंग्वेज पढ़ के, पूरी कहानी पढ़ के आपको ये बात समझ आई होगी, ठीक है। इसलिए वो कह रहा है कि all sum due on allotment was receive करके कह रहा है, और फिर कह रहा है कि, अ, जो एक और शेयर होल्डर है संजू, उसने हमें, अ, सॉरी रॉकी, उसने हमें सारा पैसा अलॉटमेंट के साथ दे दिया, मतलब कॉल का भी पैसा उसने अलॉटमेंट के साथ दे दिया। तो इससे पढ़ के मेरा इंटरप्रिटेशन ये निकल के आ गया कि हमने अभी तक सिर्फ अलॉटमेंट तक ही मंगवा रखा है, कॉल अभी हमने नहीं मंगवाया, ठीक। अच्छा, you are required to prepare balance sheet of the company as per Schedule 3 of Companies Act 2013, showing share capital balance and also prepare notes to accounts. तो बेसिकली आपको बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट दिखाना है जिसमें आपको शेयर कैपिटल दिखाना है और आपको रिलेटेड नोट्स टू accounts भी दिखाना है। 4 नंबर का ये पूरा आपका सवाल है। आइए, तो वैसे तो मैं आपको ये डायरेक्टली मार्किंग स्कीम से भी करवा सकता हूं, बट इस तरह के जो सवाल है इसकी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, है ना। तो मैं तो अपनी तरफ से हाथ से सॉल्व करूंगा और मैं आप लोगों को भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी मेरे साथ साथ एफर्ट्स डाल के अपने आप ये करो, हाथ से अपने आप, है ना, आंसर देख के नहीं, अपने आप करो। आ, बाकी तो खैर आप ही जानते हो, आप जैसा करना चाहो, बट मैं तो इसको पूरा कर रहा हूं इस उम्मीद में कि आप लोग भी मेरे साथ साथ करोगे। चलिए, तो छोटा सा पहले एक हम बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाएंगे, फिर मैं आपको मार्किंग स्कीम भी दिखाऊंगा कि 4 नंबर आपको कैसे कैसे मिलेंगे इस सवाल में, बट पहले हम लोग बनाएंगे, ठीक है। फॉर्मेट आप लोगों को पता ही होगा, I hope so. तो यहां लिखेंगे कंपनी का नाम, balance sheet of, balance sheet of ऑल्टोर या कुछ ऐसी नाम था, जो भी नाम है, लिमिटेड, डेट कुछ हमें पता नहीं तो एज ऑन करके छोड़ दो, ब्रैकेट में लिख लो एक्सट्रैक्ट, क्योंकि हम तो खाली शेयर कैपिटल वाला पार्ट दिखा रहे हैं ना, बाकी तो हम लोग दिखा ही नहीं रहे। चलिए <clears throat> तो यहाँ पे आता है पर्टिकुलर्स, फिर यहाँ आता है नोट नंबर, फिर यहाँ पे आता है अमाउंट, राइट। तो सबसे पहले हम लोग, मतलब सबसे पहले क्या, हम लोग तो सिर्फ शेयर कैपिटल वाला पार्ट दिखा रहे हैं, तो वो आता है इक्विटी एंड लाइबिलिटीज के साइड पे, ठीक है। ये आता है किसमें, शेयर होल्डर्स फंड्स में, शेयर होल्डर्स फंड्स, इसमें भी ये किसमें आता है, शेयर कैपिटल में, है ना। मेन हेड है शेयर होल्डर्स फंड्स, जिसमें सब हेड है क्या, शेयर कैपिटल। और इसको हम लोग नोट नंबर वन में दिखाते हैं कि क्या हमारी पूरी कथा है शेयर कैपिटल की। तो पहले हम लोग अब नोट्स टू accounts बना लेते हैं, उसके बेसिस पे हम लोग फिर अपना मेन जो अमाउंट है शेयर कैपिटल का वो नोट से कॉपी पेस्ट कर देंगे बैलेंस शीट में, ठीक। तो आ जाओ नोट्स टू accounts, इसमें बना रहे नोट नंबर वन सिर्फ, जो कि डील करता है शेयर कैपिटल से। देखो आपके सिलेबस में तो यही है, है ना, आपके सिलेबस में बेसिकली क्या है, शेयर कैपिटल का disclosure in balance sheet, proper notes to accounts के साथ, राइट। चलो तो यहाँ पे भी एक छोटा सा फॉर्मेट टाइप तो आप बना ही सकते हो। चलो जी, सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल। सबसे पहले हम दिखाते हैं ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल। अब ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल हमारी दो तरह की है, एक है इक्विटी शेयर्स, तो लिखते हुए चलते हैं 25 लाख इक्विटी शेयर्स, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म्स यूज कर लेता हूं, आप लोग मत यूज करना प्लीज। 25 lakh equity shares of rupees 10 each, तो ये कितना बन गया, ये बन गया 2.5 करोड़। फिर, अ, डेढ़ lakh, one lakh fifty thousand, nine percent preference shares of rupees hundred each, तो ये कितना आ गया, ये आ गया 1.5 करोड़। तो इस प्रकार से हमारी टोटल ऑथराइज्ड कैपिटल कितनी हो गई, 4 करोड़, राइट, ओके। फिर अगला आता हमारा नेक्स्ट इश्यूड शेयर कैपिटल।
तो अब इसमें से हमने इशू कितना किया तो क्वेश्चन ने बोला है कि हमने सिर्फ आठ लाख इक्विटी शेयर्स इशू करे, प्रेफरेंस शेयर्स तो इशू ही नहीं करे, इसका मतलब खाली हमने इक्विटी शेयर्स इशू करे, वो भी कितने, आठ लाख। तो लिखते हैं eight lakh equity shares of rupees ten each. तो ये टोटल कितना हो गया, एटी लैक्स। बस इशूड कैपिटल का बस इतना ही आएगा। और थर्ड आता है मेरा क्या, सब्सक्राइब्ड कैपिटल। सब्सक्राइब्ड कैपिटल, अच्छा सब्सक्राइब कैपिटल में भी हम दो तरह के कैपिटल दिखाते हैं। एक होता है subscribed and fully paid up, सबसे पहले दिखाते हैं subscribed and fully paid up. अच्छा, आप लोगों को रिमाइंड कराने के लिए, रिकॉल कराने के लिए बस subscribed and fully paid up क्या होता है, subscribed and fully paid up क्या होता है, वो कैपिटल या वो शेयर्स जिसमें पूरा फेस वैल्यू मंगवा भी चुके हैं और वो पूरा फेस वैल्यू रिसीव भी हो चुका है कैश में। तो अगर दस रुपए के शेयर्स है तो अगर कंपनी ने पूरे दस रुपए मंगवा भी रखे हैं और पूरे दस रुपए मिल भी चुके हैं तो ही वो आता है subscribed and fully paid up में, अन्यथा subscribed and fully paid up में वो नहीं आता, वो आता है subscribed but not fully paid up में। अब इस सवाल में मैंने आपको क्या हिंट दिया था स्टार्टिंग में जब हम पढ़ रहे थे, हमने एक इंटरप्रिटेशन ले ली थी क्या, कि कंपनी ने सिर्फ अलॉटमेंट तक मंगवा रखा है, कॉल तो मंगवा ही नहीं रखा। इसका मतलब सीधा सीधा क्या कहानी हो गई, सीधे सीधी बात ये हो गई कि कंपनी ने पूरी फेस वैल्यू भी मंगवाई नहीं है, कंपनी ने सिर्फ अलॉटमेंट तक ही मंगवाया, पूरी फेस वैल्यू मंगवाई नहीं है। इसका मतलब सारा का सारा कहां पे आ जाएगा, subscribed but not fully paid up में। Subscribed and fully paid up में कुछ नहीं आएगा क्योंकि कंपनी ने पूरा फेस वैल्यू मंगवा ही नहीं रखा। I hope ये बात आपको समझ आ गई होगी। तो आ जाओ जी, तो subscribed and fully paid up फिर भी हम लिख लेंगे और यहां पे हम इसको जीरो करके दिखा देंगे ताकि एग्जामिनर को पता रहे कि हाँ आपको पता है कि इसमें subscribed and fully paid up भी आता है। हम मेनली क्या दिखाएंगे, subscribed but not fully paid up, subscribed but not fully paid up. अब ये कैसे दिखाएंगे, तो हमने कितने एट लाख शेयर्स हमारे सब्सक्राइब हो रखे हैं। सर एप्लीकेशन तो दस लाख शेयर्स की आई थी, तो एप्लीकेशन आने तो दस लाख शेयर्स की, हमें क्या करना, दो लाख शेयर्स एक्सेस शेयर्स तो हमने वैसे भी रिजेक्ट कर दिए, और ओवर सब्सक्रिप्शन होता भी है तो हम अलॉट तो उतना ही शेयर्स करते जितना एक्चुअली हम इशू कर रहे हैं, है ना। तो सब्सक्राइब तो आठ लाख ही आएंगे, है ना, क्योंकि हमने अल्टीमेटली आठ लाख शेयर्स की ही अलॉटमेंट करेंगे, उससे ज्यादा की तो हम कर ही नहीं सकते। इसलिए उससे हमें कोई मतलब नहीं कि एप्लीकेशन दस लाख शेयर्स की आई थी, क्योंकि जब ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो हम एक्सेस एप्लीकेशन को किसी ना किसी तरह से डील कर ही लेते हैं। ठीक है जी, तो आठ lakh equity shares Of rupees ten each, of rupees ten each. लेकिन इधर देखो, इधर मैं आ जाता हूं एक बार, हमने इसमें से कितना फेस वैल्यू एक्चुअली मंगवा रखा है, तीन रुपए तो हमने एप्लीकेशन पे मंगवा रखा है और पांच रुपए का फेस वैल्यू हमने अलॉटमेंट पे मंगवा रखा है। इसका मतलब हमने आठ रुपए का फेस वैल्यू मंगवा रखा है। प्रीमियम कभी भी कैपिटल वाले हेड में कभी भी नहीं आता। जब हम शेयर कैपिटल बनाते हैं, जब हम शेयर कैपिटल के अंदर दिखाते हैं चीजें, सारी चीजें फेस वैल्यू पे दिखाते हैं। हमेशा याद रखना, कभी भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि शेयर कैपिटल में कभी प्रीमियम का भी कोई हिस्सा कहीं पे भी आएगा, नहीं, सारा का सारा फेस वैल्यू का हिस्सा आएगा। So you only are concerned with face value, that's it, nothing else. दो रुपए का प्रीमियम का रेलिवेंस नहीं है शेयर कैपिटल के हेड के अंदर, राइट। चलो, तो इसलिए मैंने बोला कि है तो ये दस रुपए का, बट इसमें से हमने आठ रुपए ही मंगवा रखे हैं, तो लिखेंगे हम एट रुपीज कॉल्ड अप, ठीक है। और इंटरनल कॉलम में लिखेंगे इसमें कितना हुआ, eight lakh into eight, that is sixty four lakhs. तो चौसठ लाख रुपए का फेस वैल्यू हमने मंगवा रखा है, बट क्या हमको सारा का सारा मिला है? The answer is no. कुछ, कुछ क्या, एक नालायक शेयर होल्डर है संजू, जिसने हमको पैसे नहीं दे रखे अलॉटमेंट के, तो वो हम कैसे दिखाएंगे? हम वो बोलेंगे calls in arrears, calls in arrears. तो इसमें क्या आएगा? तो कितने शेयर्स थे भाई संजू के पास? फिफ्टीन थाउजेंड शेयर्स थे, फिफ्टीन थाउजेंड शेयर्स थे। इस पे इसने आठ, आठ नहीं सॉरी, कितने रुपए का अलॉटमेंट नहीं दिया? एक बार देखो इधर देख, अ, यहां से देखते रहना। देखो अलॉटमेंट में पांच रुपए, तो उसने पांच रुपए नहीं दिया, ठीक है। फिर से कह रहा हूं फेस वैल्यू, हमें सिर्फ फेस वैल्यू से मतलब है यहां पे, और कुछ नहीं। तो अलॉटमेंट पे ऑल, ऑल्दो उसने पूरे सात रुपए नहीं दिए इंक्लूडिंग प्रीमियम, बट क्योंकि हम शेयर कैपिटल के अंदर कर रहे हैं अभी सारा काम, तो यहां पे हम खाली फेस वैल्यू का हिस्सा दिखाएंगे। तो अलॉटमेंट पे फेस वैल्यू कितनी है? पांच रुपए। तो हम बोलेंगे कि पांच रुपए की फेस वैल्यू हमें पंद्रह हजार शेयर्स पे नहीं मिली। चलो I hope clear हो रही होगी सारी बातें। तो ये कितना आ गया? ये आ गया पिछहत्तर हजार, I think so seventy five thousand. तो अल्टीमेटली बाहर कितना आएगा कर लो इसका, ये आएगा sixty three lakh twenty five thousand शायद, sixty three lakh twenty five thousand. बस कहानी में खत्म, और तो कुछ है नहीं। तो आप इसका यहीं पे टोटल कर सकते हो, नहीं तो आप इधर भी करके ऐसे करके दिखा देना, sixty three lakh twenty five thousand, ठीक है। बस अब इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे अपनी मेन बैलेंस शीट में, sixty three lakh twenty five thousand. कहानी खत्म। बात आ गई समझ में? एक बार आपका मार्किंग स्कीम भी दिखा देते हैं इसका, आ जाओ।
चलो, तो यहाँ पे आप चाहे प्रीवियस ईयर नहीं भी दिखाओगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो आप दिखा देना, कोई परेशानी नहीं। अगर आप प्रीवियस ईयर दिखा भी दो, नहीं भी दिखाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं है ना। मेन आप नोट्स टू accounts चेक करो तो देख लेना सब कुछ हमारा मैच हो रहा होगा नोट्स टू accounts में, राइट। <clears throat> अच्छा, आ, मार्किंग कैसे मिलेगी हमें, इसके मार्क्स कैसे मिलेंगे देखते हैं। तो चार नंबर उसने कैसे बोले, one plus three, one plus three, इसका मतलब क्या हुआ कि बैलेंस शीट बनाने के एक नंबर मिलेंगे और बाकी तीन नंबर सारे आपके नोट्स टू accounts के। तो नोट्स टू accounts आप हल्के में ले ही नहीं सकते क्योंकि इसकी पूरी तीन नंबर की वेटेज है, है ना। तो इस प्रकार से आपको मिलेंगे पूरे चार नंबर, है ना। अब इसमें भी तीन नंबर I can expect, मतलब कहीं लिखा नहीं है बट I can expect कि ऑथराइज कैपिटल दिखाने के एक नंबर होंगे, इशूड कैपिटल दिखाने के दो, अ, एक नंबर होंगे, और ये वाला पार्ट लास्ट आपका सब्सक्राइब कैपिटल दिखाने के एक नंबर होंगे। तो इस प्रकार से आपके तीन नंबर यहाँ पे बैठ जाएँगे। ऑल राइट, बस I hope ये सवाल आपका क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। मेरे ख्याल से आखिरी फोर मार्कर क्वेश्चन है, इसके बाद हमारे सिक्स मार्कर क्वेश्चन शुरू हो जाएँगे। इसका मतलब खाली कितने फोर मार्कर क्वेश्चन है हमारे पास, दो, है ना। चलिए क्या कहता है क्वेश्चन, इस सवाल पे भी आप एक स्टार मार्क कर लो। एक आध दो बच्चों के मैसेजेस मेरे पास आए थे कि इस सवाल पे वो काफी अटक रहे थे, कंफ्यूज हो रहे थे, बट थोड़ा सा लॉजिकली कॉन्सेप्चुअली करने की कोशिश करेंगे, I think हो जाएगा, कोई इतना डिफिकल्ट सवाल नहीं है। आओ पढ़ते हैं क्या कहता है। Charu, Dhwani, Iknoor and Pavni were partners in a firm. तो चार पार्टनर्स है फर्म में। They had agreed, uh, sorry, they had entered into partnership firm last year only through a verbal agreement. Okay, तो मतलब उन्होंने एक पार्टनरशिप बनाई पिछले साल थ्रू ओरल एग्रीमेंट, ठीक है, रिटर्न नहीं, oral agreement. They contributed capitals in the firm and to meet other financial requirements few partners also provided loan to the firm. तो उन्होंने कैपिटल भी कंट्रीब्यूट करी और कुछ पार्टनर्स ने फर्म को लोन भी दिया। Within a year their conflicts arisen due to certain disagreements and they decided to dissolve the firm. तो कुछ उनके बीच में लड़ाई झगड़े हो गए जिसकी वजह से उन्होंने फर्म डिसॉल्व करने की, आ, करने का डिसीजन दे दिया। The firm had appointed Miss Kavya, who is a financial advisor and legal consultant, to carry on the dissolution process. तो ठीक है, उन्होंने किसी काव्या को अपॉइंट किया डिसोल्यूशन का प्रोसेस जो भी है उसको कैरी करने के लिए। In the first instance, Miss Kavya had transferred various assets and external liabilities to realization account. तो आप लोगों को पता ही है बात कि हम सारे एसेट्स और अपनी जो बाहर की आउटसाइड लाइबिलिटीज होती है उनको रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, तो वही उसने भी किया। अच्छा, due to her busy schedule, Miss Kavya has delegated this assignment to you.
Being an intern in her firm. On the date of dissolution you have observed the following transactions. तो देखो भाई, इतनी बड़ी कथा की क्या क्रक्स है, इतनी बड़ी कथा का क्या क्रक्स है, इतना बड़ा लिख दिया उन्होंने, पैराग्राफ दे दिया, बट इसका क्रक्स सिंपल ये है कि भाई एक पार्टनरशिप फर्म है जो डिसॉल्व हो रही है और कुछ चार ट्रांजैक्शंस वो बता रहा है आपको, जिसकी आपको अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बतानी है। बस इतना इसका क्रक्स है पूरी कथा का, और कुछ भी नहीं। बाकी सारी कहानी, आ, नाम वगैरह, मतलब ये सारी चीजें बेकार की चीजें हैं, ये खाली कहानी बनाने के लिए दे रखी है, है ना। तो अब देखो, अब चारों जो इसने पार्ट्स दे रखे हैं वो पार्टनर के लोन से रिलेटेड दे रखे हैं, आप पढ़ लेना, चारों पार्ट्स पार्टनर्स के लोन से रिलेटेड है, जिसकी वजह से बच्चे काफी सारे इसमें अटक रहे थे, ठीक है। नीचे के पहले रिक्वायरमेंट पढ़ लेते कि आपको करना क्या है। You are required to pass necessary entries for all the above mention transaction. तो चारों ट्रांजैक्शंस के लिए आपको जर्नल एंट्रीज पास करनी है, ये क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। तो अब इस सवाल को करने के लिए पहले आपका बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए आपको, बेसिक कॉन्सेप्ट पार्टनर्स के लोन से रिलेटेड, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट पहले आपको क्लियर होना चाहिए। सर क्या बेसिक कॉन्सेप्ट, क्या बेसिक कॉन्सेप्ट? तो चाहे लोन बाय पार्टनर हो, लोन बाय पार्टनर मतलब पार्टनर ने फर्म को लोन दिया हो, चाहे लोन टू पार्टनर हो यानी फर्म ने लोन, पार्टनर को लोन दिया हो, दोनों तरह के लोन, पहली बात दोनों तरह के लोन। अच्छा, लोन बाय पार्टनर फर्म के लिए लाइबिलिटी है और लोन टू पार्टनर फर्म के लिए एसेट है। तो इवन दो लाइबिलिटीज और एसेट है, बट दोनों तरह के जो लोन्स है इनको हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते। पहला कॉन्सेप्ट हमारा यह होता है। अच्छा, दूसरा कॉन्सेप्ट, अगर इन लोन्स को सेटल करने में, अगर इन लोन्स को सेटल करने में कोई फायदा या नुकसान होता है, कोई गेन या लॉस होता है, तो ये जो फायदा या नुकसान है इसको हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट में डालते हैं। ये पहले आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान होगा कि सिर्फ पार्टनर्स के लोन को सेटल करने में अगर कोई फायदा नुकसान होता है तो फायदा नुकसान ही रियलाइजेशन अकाउंट में जाता है, क्योंकि रियलाइजेशन अकाउंट आपका फायदा और नुकसान का ही अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है। तो सिर्फ फायदा और नुकसान को हम रियलाइजेशन अकाउंट पे डालते हैं, लेकिन लोन को हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते। अच्छा, अगर लोन को रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते तो हम क्या करते हैं, इसको हम डायरेक्टली बैंक से सेटल करते हैं, बैंक से सेटल करते हैं। आप अपनी किताबों में चेक कर सकते हो, यही कॉन्सेप्ट इसका है, ठीक है। तो अगर ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपके माइंड में क्लियर है, उसके बाद फिर अब आपका ये सवाल हो जाएगा। चलो एक एक करके पढ़ेंगे हम लोग ट्रांजैक्शन और साथ के साथ इसकी जर्नल एंट्री भी बनाते हुए चलेंगे। तो फर्स्ट देखते हैं क्या कहता है। Dhwani's loan of rupees fifty thousand to, to the firm, Dhwani's loan of fifty thousand to the firm was settled by paying forty two thousand. Dhwani ने फर्म को पचास हजार का लोन दिया हुआ था, जो कि फर्म ने सेटल कैसे किया, फोर्टी टू थाउजेंड पे करके। तो पचास हजार का लोन फोर्टी टू थाउजेंड में सेटल कर दिया फर्म ने। तो क्या आपको फील हो रहा है कि एक आठ हजार रुपए का कोई फायदा हुआ है, आठ हजार रुपए का कुछ फायदा हुआ है फर्म को कि पचास हजार की लाइबिलिटी उसने फोर्टी टू थाउजेंड में ही सेटल कर दी। अब इसकी एंट्री आप कैसे करोगे, एंट्री कैसे करोगे? तो loan by Dhwani, loan by Dhwani हम लिखेंगे लोन बाय ध्वनि, क्योंकि एक लाइबिलिटी है वो खत्म हो रही है, तो लोन बाय ध्वनि को हम लोग पहले डेबिट करेंगे, है ना। अब लोन बाय ध्वनि का अकाउंट खुला हुआ है भाई, ये रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं हुआ तो इसका अकाउंट एज it is खुला हुआ है, तो हम डायरेक्टली लोन बाय ध्वनि लिखेंगे। अच्छा, कितने रुपए की लाइबिलिटी खत्म हो रही है हमारी? पचास हजार की। अब ये पचास हजार की लाइबिलिटी खत्म कैसे हो रही है? फोर्टी टू थाउजेंड पे करके, तो टू बैंक में क्या लिखेंगे? Forty two thousand. अच्छा, आठ हजार का फायदा हो रहा है, तो फायदा मैंने क्या बोला, फायदा और नुकसान सेटलमेंट में कहां जाता है? रियलाइजेशन अकाउंट में। तो फायदे को हम लोग रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। तो इस प्रकार से आपकी ये एंट्री बन गई, loan by Dhwani debit fifty thousand to bank forty two to realisation account eight thousand. ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अभी तो मजेदार मजेदार इसमें पार्ट्स हैं। ये कहता है Pavni's loan of rupees forty thousand was settled by giving an unrecorded asset of rupees forty five thousand. तो पहले तो भाई अपना अनरिकॉर्डेड एसेट की आपकी जनरल एंट्री क्या होती है? अनरिकॉर्डेड एसेट की हमने पढ़ा हुआ है कि चाहे रिकॉर्डेड एसेट बिके चाहे अनरिकॉर्डेड एसेट बिके, हमारी एंट्री क्या होती है? Bank account debit to realisation account. यही एंट्री होती है हमारी अनरिकॉर्डेड एसेट की। I hope ये एंट्री आपको ध्यान होगी। अब यहां पे क्या हो रहा है, क्या अनरिकॉर्डेड एसेट कैश में बिक रहा है? The answer is no. हम अनरिकॉर्डेड एसेट अपनी एक पा-, पार्टनर का लोन सेटल करने के लिए यूज कर रहे हैं, राइट। तो हम एक अनरिकॉर्डेड एसेट अपना पार्टनर के लोन को सेटल करने के लिए यूज कर रहे हैं, तो हम अपनी लाइबिलिटी चुकता कर रहे हैं यूजिंग अनरिकॉर्डेड एसेट, है ना। तो बस अब यहां पे मैं बैंक अकाउंट नहीं लिखूंगा, यहां पे मैं बैंक अकाउंट नहीं लिखूंगा क्योंकि ये बैंक में आ नहीं रहा पैसा। मैं अपना एक लोन चुकता कर रहा हूं, पावनी का लोन, तो मैं सीधा लिख दूंगा यहां पे क्या, लोन बाय पावनी। क्या है? पावनी। अच्छा, अब इससे पहले कि मैं अमाउंट वाली बात करूं, यहां पे बच्चों के क्या डाउट आते हैं? बच्चे कहते हैं सर हमने कॉन्सेप्ट में पढ़ रखा है कि अगर कोई एसेट से हम लोग अपनी कोई लाइबिलिटी चुकता करते हैं, कोई एसेट हम अपनी लाइबिलिटी पे करने के लिए यूज करते हैं, तो सर हमने कॉन्सेप्ट में पढ़ा हुआ है कि नो एंट्री होती है। यही लिखवा रखा है सर आपने भी, और हमारी किताबों में भी ये लिखा हुआ है, हमारे और टीचर जो है उन्होंने भी हमें ये बता रखा है। ये बच्चों का डाउट आता है। लेकिन आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, आप अपनी पूरा पॉइंट क्लियर रखो। वो वाली बात किसके लिए ट्रू होती है? वो उन एसेट्स और लाइबिलिटीज के लिए ट्रू होती है जो रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर हो चुके हैं। अगर जो एसेट मैं यूज कर रहा हूं टू पे the, uh, liability, वो भी रियलाइजेशन अकाउंट में जाता है, uh, जा चुका है, और लाइबिलिटी भी रियलाइजेशन अकाउंट में जा चुकी है, तो, तो ही हम लोग वो बात कहते हैं कि नो एंट्री होगी। यहां पे अगर आप नोटिस करोगे तो लाइबिलिटी जो यहां पे चुकता कर रहे हैं इस वाले पार्ट में, वो हम पार्टनर का लोन चुकता कर रहे हैं, पार्टनर का लोन, और पार्टनर का लोन रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं जाता, इसलिए हमें इसके लिए एंट्री करनी पड़ रही है। अगर क्वेश्चन कहता कि हमने अनरिकॉर्डेड एसेट यूज कर दिया टू पे सपोज क्रेडिटर, ऐसा बोल देता कि क्रेडिटर को पे करने के लिए हमने अनरिकॉर्डेड एसेट ऑफ 45,000, फोर्टी थाउजेंड के क्रेडिटर्स पे करने के लिए हमने यूज कर लिया, तो आप कहते कि इसकी नो एंट्री, फिर ये नो एंट्री होती। लेकिन यहाँ पे उसने क्रेडिटर नहीं बोला, उसने बोला पार्टनर का लोन, और पार्टनर का लोन रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं जाता। क्रेडिटर तो रियलाइजेशन अकाउंट में हम ट्रांसफर कर देते हैं, बट पार्टनर का लोन हम रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं करते, इसलिए हम इसमें नो एंट्री नहीं बोल सकते, इसमें हमें कोई एंट्री करनी पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि अगर आप इसमें नो एंट्री करोगे, आप मानो इसकी आप बोलो कि हम कोई भी एंट्री नहीं करेंगे, तो आप नोट करना पार्टनर का लोन तो खुला रह जाएगा, ये तो क्लोज ही नहीं हो पाएगा, और अभी तो बिजनेस बंद हो रहा है, डिसॉल्व हो रहा है, तो हमारा अल्टीमेट मोटिव क्या है कि हमारे जितने भी खाते खुले हुए हैं सारे पूरी तरह से क्लोज हो जाने चाहिए, सब कुछ जीरो हो जाना चाहिए। बट अगर आप इसकी नो एंट्री करोगे तो पार्टनर का लोन का अकाउंट तो खुला रह जाएगा, है ना, आप ऐसे भी सोच सकते हो, राइट। इसलिए हमें इसकी एंट्री करनी पड़ेगी। तो पहले तो कई बार बच्चों का यही क्वेरी आती है इस तरह के पार्ट में, तो I hope पहले ये क्वेरी आपकी सॉल्व हो गई होगी। अच्छा, अब इस एंट्री में दूसरी बात, अमाउंट क्या लेंगे? यहाँ पे दो अमाउंट दे रखे हैं, अनरिकॉर्डेड एसेट है तो पैंतालीस हजार का, लेकिन लोन हम चुकता करें चालीस हजार पे, तो भाई अनरिकॉर्डेड एसेट की जो भी वैल्यू होने दो, हमें उससे कितने रुपए का बेनिफिट मिल रहा है। आप ये देखो फोर्टी फाइव थाउजेंड का अनरिकॉर्डेड एसेट होगा, कोई बात नहीं, बट इससे हमें बेनिफिट कितने रुपए का मिल रहा है? सर बेनिफिट तो फोर्टी थाउजेंड का ही मिल रहा है, क्योंकि इस फोर्टी फाइव थाउजेंड के एसेट से हम लोग फोर्टी थाउजेंड का ही लोन पे कर पा रहे हैं। तो अल्टीमेटली इससे हमें कैश बेनिफिट कह सकते हो कितने रुपए का मिल रहा है, इकोनॉमिक बेनिफिट कितने रुपए का मिल रहा है, फोर्टी थाउजेंड का। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड से मेरे को कोई लेना देना नहीं, क्योंकि हमें बेनिफिट मिल रहा है फोर्टी थाउजेंड का, इसलिए इस एंट्री में अमाउंट क्या लेंगे हम लोग, फोर्टी थाउजेंड। ठीक, तो I hope पहले आप ये बात समझ पाए होंगे, राइट। चलो नेक्स्ट पार्ट पढ़ते हैं। Third part, loan to Charu of rupees sixty thousand was settled by payment to Charu's brother's loan of the same amount. तो एक लोन टू चारू है सिक्सटी थाउजेंड का, लोन टू चारू मतलब पार्ट, फर्म ने पार्टनर को लोन दिया हुआ है, इसका मतलब ये फर्म का एसेट है। पहले ये बात क्लियर कि फर्म का एसेट है। इसको सेटल हमने कैसे किया, कैश में सेटल नहीं किया। वैसे तो मैं आपको बोल रहा हूं कि पार्टनर का लोन हम कैश में या बैंक के थ्रू सेटल करते हैं, बट ये कैश या बैंक से सेटल नहीं हुआ, इसको हमने सेटल कर दिया बाय चारूज ब्रदर्स लोन। तो देखो इसकी कहानी क्या हुई, इसकी कहानी बताता हूं क्या हुई। यहां चारू थी, यहां फर्म था, ठीक। फर्म ने चारू को साठ हजार रुपए का एक लोन दे रखा था। तो जब फर्म डिसॉल्व हुई तो फर्म चारू के पास आई और चारू से बोला लाओ साठ हजार का जो लोन हमने आपको दे रखा है वो आप वापस करो। तो आइडली चारू को साठ हजार रुपए का लोन फर्म को वापस करना चाहिए कैश में। लेकिन अब चारू ने बोला कि फर्म भाई देखो, मेरे भाई, मेरे भाई से आपने लोन ले रखा है सेम अमाउंट का साठ हजार रुपए का, मेरे भाई से आपने साठ हजार का लोन दे रखा है, तो देखो यार मैं साठ हजार आपको दूँगी, फिर आप ये साठ हजार रुपए मेरे भाई को दोगे, तो ये साठ हजार रुपए मेरे घर से चल के वापस मेरे घर पे आ रहे हैं। तो आप एक काम करो ना, बात को नक्की करो, है ना, आप मानो चलो बात खत्म, मेरा ये साठ हजार का लोन माफ करो और मेरे भाई का साठ हजार का लोन भी माफ, तो हम आपस में ही अपने बीच में सेटलमेंट कर लेंगे। ये कहानी हुई। I think ये कहानी सेंस बनाती है, मतलब I think it makes sense. तो अब इसकी आप एंट्री कैसे करोगे? अब सवाल उठा कि एंट्री कैसे करोगे। तो नॉर्मल सिनेरियो होता, तो नॉर्मल सिनेरियो होता अगर मैं नॉर्मली पूछता कि सपोज भूल जाओ कि डिसोल्यूशन हो रहा है, वैसे अगर ऐसा कोई ट्रांजेक्शन हो रही होती तो आप क्या एंट्री करते फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से? तो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से चारू के ब्रदर का जो लोन है वो लाइबिलिटी है, वो खत्म हो रहा होता, तो हम लिखते चारूस, लिखना मत आप लोग, बस समझने के लिए, समझाने के लिए लिखवा रहा हूं, चारूस ब्रदर लोन डेबिट, साठ हजार का लोन गया, और फर्म की एक एसेट भी जा रहा होता है, है ना, loan to Charu, loan to Charu firm के लिए एसेट है, तो लोन टू चारू एक एसेट जा रहा होता साठ हजार, ये एंट्री आप करते। लेकिन अब तो डिसोल्यूशन हुआ, डिसोल्यूशन होने का मतलब क्या है कि हम सारी अपनी एक्सटर्नल लाइबिलिटीज अपने रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर चुके हैं। तो चारू के भाई का जो लोन है ये फर्म के लिए एक एक्सटर्नल लाइबिलिटी है, तो ये तो रियलाइजेशन अकाउंट में जा चुका होगा। तो अब हम यहाँ पे चारूस ब्रदर लोन का अकाउंट तो यूज नहीं कर सकते, अगेन रीजन बीइंग क्योंकि ये रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर हो चुका है। तो अब इसकी जगह हम यहाँ पे किसको डेबिट कर देंगे, रियलाइजेशन अकाउंट को। बस ये कहानी इसके पीछे की है। तो बस ये आपकी एंट्री बन गई। अच्छा, लोन टू चारू तो यही अकाउंट यूज होगा, रीजन बीइंग क्योंकि loan to Charu again partner का लोन है, तो बेसिकली ये रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं हुआ होगा, इसलिए हम लोग इस प्रकार से इसकी एंट्री बनाएँगे। ठीक, चलो लास्ट एंट्री देखते हैं, fourth entry. Iknoor's loan of rupees 80,000 to the firm and she took over machinery of rupees 60,000 as part payment. इसको अंडरलाइन करना, एज पार्ट पेमेंट। तो इकनूर का लोन था अस्सी हजार का टू the firm, मतलब फर्म के लिए लाइबिलिटी थी, जिसमें से इकनूर ने साठ हजार की तो मशीनरी ले ली, लेकिन उसने बोला ये मैं एज पार्ट पेमेंट ले रही हूं, मैं फुल सेटलमेंट में नहीं ले रही, मैं ये एज पार्ट पेमेंट ले रही हूं। मतलब बैलेंस बीस हजार रुपए, साठ हजार की तो मैंने मशीनरी ले ली, बैलेंस बीस हजार रुपए आपको मुझे वापस करने पड़ेंगे कैश में। समझ आई बात? तो इसकी एंट्री अब आप क्या बनाओगे, यहां लिख देते हैं, इसकी एंट्री क्या बनाएँगे हम लोग। हम बोलेंगे इकनूर का लोन खत्म हो रहा है, मतलब एक लाइबिलिटी खत्म हो रही है, तो इकनूर लोन डेबिट। ठीक है, कितने रुपए का लोन खत्म हो रहा है सर, एटी थाउजेंड का।
कैसे खत्म हो रहा है ये? हम अपनी मशीनरी दे रहे हैं, हम अपनी मशीनरी दे रहे हैं साठ हजार रुपए की। तो आइडियली वैसे मैं यहाँ पे मशीनरी अकाउंट लिखता क्योंकि मशीनरी दे रहे हैं, बट अगेन क्योंकि यहाँ डिसोल्यूशन हुआ है तो मशीनरी को तो हम लोग कहाँ ट्रांसफर कर चुके होंगे, रियलाइजेशन अकाउंट में। तो इसकी जगह मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, रियलाइजेशन अकाउंट। तो सिक्सटी थाउजेंड की तो मैं मशीनरी दे रहा हूं और बैलेंस बीस हजार रुपए मैं बैंक के थ्रू पे कर रहा हूं, टू बैंक ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये इसकी एंट्री इस प्रकार से बन जाएगी। तो बस ये देखो ऐसे लॉजिकली सोच के एंट्रीज बनानी थी इसमें और कुछ नहीं। तो I hope अगर आपको कंफ्यूजन थी इस वाले सवाल में तो अब वो सारी कंफ्यूजन आपकी दूर हो गई होगी। जहां पे भी आपके डाउट के पॉइंट्स यहाँ पे बन सकते हैं, मैंने सारे पॉइंट्स को यहाँ पे डील करने की पूरी कोशिश की अपनी तरफ से। एक बार आपकी सहूलियत के लिए इसका आंसर भी दिखा देते हैं आपको, मार्किंग स्कीम बेसिकली दिखा देते हैं। हालांकि इसमें मार्किंग स्कीम ज्यादा देखने का पॉइंट नहीं है, रीजन बीइंग चार पार्ट्स हैं, चार ट्रांजैक्शन है, चार एंट्रीज करनी थी, तो हर एंट्री के आपके एक एक नंबर होंगे, बट आप यहां से एंट्रीज अपनी चेक कर सकते हो। ठीक है, तो सारी जो एंट्री हमने करी वही एंट्री यहां पे हो रखी है। ठीक बात हो गई। चलिए, तो इससे हमारे फोर मार्कर्स खत्म, फोर मार्कर्स हमारे सारे खत्म, दो ही फोर मार्कर्स थे हमने कर लिए। एक आपका, अ, कंपनी अकाउंट से था शेयर्स चैप्टर से, और दूसरा आपका डिसोल्यूशन से चार नंबर का एक सवाल था। तो इसी प्रकार का आप, अ, डिस्ट्रीब्यूशन समझ सकते हो कि आपके मेन बोर्ड एग्जाम्स में होगा। चलिए अब हम लोग फाइनली अपने सिक्स मार्कर्स की ओर बढ़ते हैं। चलिए जी, अब हम लोग सिक्स मार्कर से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पढ़ते हैं, क्या कहता है। Ottawa Limited was registered with an authorized capital of 2 lakh equity shares of rupees 100 each. The company offered 60,000 shares for public subscription at 25% premium. ठीक है, तो सौ रुपए के शेयर्स हैं, काम करते हैं यहाँ पे नोट करते हुए चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, ठीक है, इसमें भी वैसे इंटरनल चॉइस भी है तो हम दोनों भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो एक काम करेंगे, चलो पहले हम लोग एक काम करते हैं, नोट कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे करेंगे हम लोग। तो हंड्रेड रुपीज के शेयर्स है जिसको हम लोग ने पच्चीस परसेंट यानी पच्चीस रुपए के प्रीमियम पे इशू किया, right. Okay, the share was payable as forty on application and balance on allotment with premium. तो ब्रेकअप बना लेते हैं इसका। तो बस दो टुकड़ों में इसके पैसे मंगवाने हैं हमको। चालीस रुपए है एप्लीकेशन पे और बैलेंस है अलॉटमेंट पे। तो बैलेंस क्या बचा, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फाइव बोला उसने इंक्लूडिंग प्रीमियम, तो सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फाइव ये इसका बैलेंस बन गया। तो ये हो गया। चलो आगे आगे कहाँ गया, public had applied for eighty five thousand shares. ठीक है, तो कितने शेयर्स हमने इशू करे, सिक्सटी थाउजेंड, और पब्लिक ने एटी फाइव थाउजेंड शेयर्स के लिए अप्लाई कर दिया, यानी कि यहाँ पे क्या हो गया, ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया, राइट। ठीक है जी, फिर देखते हैं क्या कहता है question. Pro rata allotment was made in the ratio of five is to four. हमने प्रो राटा अलॉटमेंट करी in the ratio of five is to four and remaining applications for sent letter of regret. बस यही एक पूरा पॉइंट है पूरे सवाल में जहां पे थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना है, थोड़ा सा मतलब आपको दिमाग लगाना है। इसके अलावा ये क्वेश्चन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बच्चों वाला क्वेश्चन है और कोई भी दिक्कत नहीं है सवाल, ठीक है। तो उसने ये नहीं बताया, आप ध्यान से देखना, उसने ये नहीं बताया कि कितने शेयर्स पर हमने प्रोराटा अलॉटमेंट करी और कितने एप्लीकेशंस हमने रिजेक्ट करे, उसने नहीं बताया। उसने खाली ये बोला कि हमने कुछ फाइव इज टू फोर की रेशियो में अलॉटमेंट करी है, प्रो राटा अलॉटमेंट करी है और बैलेंस को हमने रिजेक्ट कर दिया, sent letters of reject, regret मतलब कि हमने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन मैं अभी आपको बता दूंगा। बाकी तो देखो क्वेश्चन कुछ खास है नहीं, देखते हैं क्या कह रहा है। Mister Anand holding four thousand shares, holding four thousand shares, ध्यान रखना, बोला है holding four thousand shares, failed to pay allotment money and his shares were forfeited, ठीक है। तो एक नालायक शेयर होल्डर निकला मिस्टर आनंद, जिसने, जिसके पास चार हजार शेयर्स थे, उसने अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया तो उसके शेयर्स फोरफीट कर दिए। Out of these three thousand shares were reissued at a discount of rupees twenty per share, ठीक है। तो तीन हजार शेयर्स हमने रीइश्यू करे बीस रुपए के डिस्काउंट पर। Pass necessary entries in the books of Ottawa limited. चलो तो मुद्दे की चीज मैं आपको बताता हूं यहां पे क्या है, आओ यहीं पे करते हैं। तो कंपनी ने कितने शेयर्स भाई ऑफर करे थे, कितने शेयर्स इशू करे थे? सर सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स इशू करे थे। और एप्लीकेशन कितनी की आ गई? एटी फाइव थाउजेंड की। अब सवाल ने बोल रखा है कि अब हमने एटी फाइव थाउजेंड शेयर्स की कैसे कैसे अलॉटमेंट करी। कुछ को हमने प्रो राटा बेसिस में अलॉट किया, प्रो राटा बेसिस में अलॉट किया और प्रो राटा का उसने रेशियो बता दिया five is to four. Five is to four के रेशियो का मतलब क्या होता है कि हर पांच के बदले चार इशू करे, सॉरी हर पांच के बदले चार अलॉट करे, मुझे बोलना चाहिए हर पांच एप्लीकेशन के पे हमने चार अलॉट करे, ये मतलब होता है प्रो राटा का। और बैलेंस को हमने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। अब कितने को प्रो राटा अलॉटमेंट करी, कितने को रिजेक्ट किया, ये हमको खुद से कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा और कुछ नहीं, वैसे कुछ नहीं है। आपको ये पता है कि जो भी एक्चुअल अलॉटमेंट हुई होगी, जो भी एक्चुअल अलॉटमेंट हुई होगी वो सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स की हुई होगी कि भाई हमने साठ हजार शेयर्स इशू करे थे तो अल्टीमेटली साठ हजार शेयर्स की ही हमें अलॉटमेंट करनी है। तो आपको पता है कि भाई देखो जो रिजेक्ट हो गए वो तो रिजेक्ट हो गए, उनको तो कुछ भी नहीं मिला, उनके तो जीरो अलॉटमेंट हुई। जो अलॉटमेंट हुई वो यहां पे हुई प्रो राटा पे। तो आपको पता है कि यहां पे प्रो राटा पे जो अलॉटमेंट हुई होगी उसमें साठ हजार शेयर्स की अलॉटमेंट हुई होगी।
तो अब आपको बस रिवर्स कैलकुलेशन लगा के देखना है कि भाई अच्छा साठ हजार शेयर्स अगर अलॉट हुए हैं हमारे इस कैटेगरी में तो अप्लाइड कितने होंगे, उसके लिए आपको ये रेशियो दे रखा है। तो इस रेशियो का इस्तेमाल करके आपको देखना पड़ेगा उल्टा जाके कि अगर साठ हजार शेयर्स अलॉटेड हैं तो अप्लाइड कितने होंगे, बस ये करना है आपको। तो कोई दिक्कत है क्या? इसको आप फाइव इंटू फोर कर दो, sorry into five upon four, बस निकालो ये कितना आ रहा है, पंद्रह पच्चीस पिचहत्तर आ रहा है मेरे ख्याल से, seventy five thousand, seventy five thousand. तो इसका मतलब सेवेंटी फाइव, एटी फाइव में से सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स की हमने प्रो राटा बेसिस पे अलॉटमेंट करी। अब आप इसको उल्टा कैलकुलेट करके भी चेक कर सकते हो, इसको आप फोर इंटू फाइव करके देख लेना तो ये आ जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड, ठीक। तो अब आपको ये पता लग गया कि अगर सेवेंटी फाइव थाउजेंड पे हमने प्रो राटा अलॉटमेंट करी है, इसका मतलब बैलेंस टेन थाउजेंड शेयर्स हमने रिजेक्ट करे होंगे। बस ये इसमें कैलकुलेशन करनी थी। अगर ये कैलकुलेशन हो गई फिर तो अब इस सवाल में कुछ भी दिक्कत नहीं बची, ठीक है। तो एक काम करेंगे, मैं आपको जैसे पहले कह रहा था कि क्योंकि अगर मैं सारी एंट्रीज करते बैठ गया तो, अ, लंबी हो जाती बहुत ज्यादा वीडियो, तो एंट्रीज मैं आपको प्रो सॉरी, अ, से आपके, अ, सजेस्टेड आंसर में से चेक करा लेता हूँ, आपके मार्किंग स्कीम में से चेक करा लेता हूँ, सारी कैलकुलेशंस आपको बताता रहूंगा, ठीक है। कैलकुलेशंस मैं आपको सारी बताता रहूंगा। चलो प्रो राटा के बेसिस में आप यहाँ पे ये भी देख लो कि यहाँ पे एक्सेस एप्लीकेशन मनी कितना होगा। भाई जब भी हमारा प्रो राटा अलॉटमेंट का केस हो जाता है तो हमें एक्सेस एप्लीकेशन मनी की एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, तो ये निकाल लो आप। तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स अप्लाइड थे, जिसको हमने साठ हजार शेयर्स अलॉट करे हैं, इनटू, एप्लीकेशन का कितना पैसा था, चालीस रुपए। तो ये कितना आ रहा है, पंद्रह हजार इंटू चालीस आ रहा है, तो ये आपका छह लाख रुपए आ रहा है ना, सिक्स लाख रुपीज आ रहा है, ठीक है। अच्छा अलॉटमेंट ड्यू कितना होगा, वैसा अलॉटमेंट ड्यू कितना होगा, टोटल साठ हजार शेयर्स पे अलॉटमेंट कितना ड्यू होगा, देख लो अलॉटमेंट कितना है, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फाइव यानी एटी फाइव है ना, एटी फाइव रुपीज का अलॉटमेंट का पूरा पैसा है इंक्लूडिंग प्रीमियम। Sixty thousand into eighty five, तो ये कितना आ रहा है, फिफ्टी वन लाख, फिफ्टी वन लाख। अच्छा मेरी हमेशा एडवाइस रहती है कि जब भी एक्सेस एप्लीकेशन मनी आप अलॉटमेंट के अगेंस्ट एडजस्ट कर रहे हो और अलॉटमेंट में प्रीमियम भी चिपका हुआ है, तो आप अलॉटमेंट जो ड्यू निकालते हो इसमें आप ब्रेकअप एक बार निकाल के देख लिया करो, ब्रेकअप निकाल के देख लिया करो कि इसमें शेयर कैपिटल का कितना हिस्सा है और इसमें प्रीमियम का कितना हिस्सा है, या ब्रेकअप करके देख लिया करो। तो शेयर कैपिटल का कितना होगा, सिक्सटी थाउजेंड इंटू, सिक्सटी, और प्रीमियम का कितना होगा, sixty thousand into twenty five, ठीक है। क्यों अभी आपको याद दिला दूंगा, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं। तो ये आ रहा है thirty six lakhs और ये आना तो चाहिए वैसे पंद्रह लाख, ठीक है, सही आ रहा है, पंद्रह लाख। अच्छा इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं इसलिए कह रहा हूं आपको ऐसा क्योंकि जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी होता है, मेरे इस केस में छह लाख रुपए है, तो जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी होता है इसको हम पहले कहां से एडजस्ट करते हैं? अगर आपके अलॉटमेंट में प्रीमियम भी चिपका हुआ है तो इसको हम पहले शेयर कैपिटल में से एडजस्ट करते हैं, ठीक है। तो छत्तीस लाख में से हम लोग इस छह लाख को एडजस्ट करेंगे, है ना। अगर शेयर कैपिटल से भी एडजस्ट करने के बाद एप्लीकेशन का, एक्सेस एप्लीकेशन का कुछ पैसा बच जाता है तो वो हम प्रीमियम से एडजस्ट करते हैं, ठीक है। This, this is our concept. तो बस इसलिए एक बार चेक करने के लिए कि आपका कितना शेयर कैपिटल में से एडजस्ट हो रहा है, कितना प्रीमियम में से एडजस्ट हो रहा है, ये एक बार चेक कर लेना बेटर रहता है, क्योंकि इसके बेसिस पर हमारी आगे की एंट्रीज होती है, ठीक है। तो अमाउंट, बैलेंस अमाउंट कितना मिलना है हमको, तीस लाख शेयर कैपिटल का मिलना है और पंद्रह लाख प्रीमियम का मिलना है। Balance to be received on allotment. ये सारी कैलकुलेशंस इंपॉर्टेंट होती है, बाकी जनरल एंट्रीज तो I think बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है, असली खेल ये कैलकुलेशंस का ही होता है, ठीक है। अच्छा, तो अब एक काम करते हैं कि करके हम लोग एंट्रीज चेक करते हुए चलते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, मार्किंग स्कीम में आ जाते हैं एक बार, ठीक है। तो ऊपर वाला कर रहे हैं, तो पहले तो शेयर एप्लीकेशन मिलने का, मिलने की एंट्री हुई, तो यहाँ तो I think कोई दिक्कत नहीं है। एटी फाइव थाउजेंड शेयर्स की हमें एप्लीकेशन आई और चालीस रुपए का एप्लीकेशन बनी है, तो बस eighty five thousand into forty कर लेना तो आपका थर्टी फोर लैक्स आ जाएगा। मैं चेक कर लूँ क्या एक बार, चेक करते हुए चलेंगे, ठीक है, सही चल रहा है, ठीक है। अच्छा, अब एप्लीकेशन मनी को हम लोग ट्रांसफर करेंगे। अब कैसे कैसे करेंगे? एक्चुअल अलॉटमेंट हम लोग सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स के कर रहे हैं, थर्टी फोर लाख तो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन में डेबिट हो जाएगा, इसमें से शेयर कैपिटल में कितना जाएगा, सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स पे चालीस रुपए के हिसाब से ये जाएगा आपका शेयर कैपिटल में। अच्छा, आप अलॉटमेंट के अगेंस्ट कितना एडजस्ट कर रहे हो, यहाँ से चेक करते हुए चलना, यहाँ से चेक करते हुए चलना। अलॉटमेंट के अगेंस्ट आप कितना एडजस्ट कर रहे हो, छह लाख, ठीक है। ये मैंने आपको कैलकुलेट करके दिखा दिया, तो बस ये छह लाख ये आ रहा है। तो this is nothing but excess application money, ठीक है, ये इसकी कैलकुलेशन मैंने बता दी। और दस हजार शेयर्स पे हम लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, तो जो शेयर्स हम लोग रिजेक्ट कर रहे हैं उनका हम लोग पैसा वापस करेंगे, रिफंड करेंगे। तो दस हजार शेयर्स हम लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, तो उसमें जो चालीस रुपए के हिसाब से जो भी बनता होगा चार लाख रुपए, ये हम लोग रिफंड कर देंगे। तो सेकंड एंट्री भी I think clear हो गई होगी। अच्छा, थर्ड एंट्री तो बस अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करने की एंट्री है, तो इक्यावन लाख तो वैसे मैं ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुका है, कैसे आया था, सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स पे एटी फाइव रुपीज के हिसाब से आया था इक्यावन लाख। इसमें से सिक्सटी थाउजेंड इंटू सिक्सटी जो है ये जाएगा आपके शेयर कैपिटल में, और सिक्सटी थाउजेंड इंटू ट्वेंटी फाइव आपका जाएगा सिक्योरिटीज प्रीमियम में, ठीक है। तो ये तो सिंपल अलॉटमेंट ड्यू करने की एंट्री हो गई। ओके, अब सेकेंड एंट्री है, मतलब फोर्थ एंट्री, अलॉटमेंट का पैसा मिलने की एंट्री। अब ये कैसे करेंगे हम लोग, तो क्वेश्चन ने क्या बोला था एक बार चेक करो।
क्वेश्चन ने क्या बोला था एक बार चेक करना। मिस्टर आनंद जिसके पास 4000 शेयर्स थे, मिस्टर आनंद जिसके पास 4000 शेयर्स थे, होल्डिंग मतलब जिसको अलॉटेड 4000 शेयर्स थे, इसने हमको अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया। तो अब हमें निकालना पड़ेगा कि एक्चुअल कितना डिफॉल्ट हुआ, अलॉटमेंट का कितना डिफॉल्ट हुआ मिस्टर आनंद से, ठीक है। अब देखो नेचुरल सी बात है, जितनी भी अलॉटमेंट हमने करी है सब प्रो राटा बेसिस पे करी है, तो मिस्टर आनंद को भी जो शेयर्स अलॉट हुए होंगे वो प्रो राटा बेसिस पे ही हुए होंगे। इसका मतलब अगर इसके पास 4000 शेयर्स वैसे थे तो इसके अप्लाइड शेयर्स ज्यादा होंगे, इसने अप्लाई ज्यादा शेयर्स के लिए करा होगा क्योंकि इसका भी प्रो राटा बेसिस पर अलॉटमेंट हुआ होगा। तो इसलिए हमको एक बार निकालना पड़ेगा कि इसका एक्चुअल डिफॉल्ट कितना है, ठीक है। तो मिस्टर आनंद के लिए आपको एक कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, और बड़ी सिंपल कैलकुलेशन वैसे, बहुत सिंपल कैलकुलेशन कि इसकी कितनी डिफॉल्ट हुआ होगा टोटल, ठीक है। तो मिस्टर आनंद का, अ, अलॉटेड बोल रखा है हमको कितना, six thousand sorry, four thousand shares में अलॉटेड बोल रखा है। तो इससे आप फिर से उल्टी कैलकुलेशन करके दिखा दो कि अप्लाइड इसके कितने होंगे, इसने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई एक्चुअली में करा होगा। तो four thousand into five by four, तो यानी कि इसने 5000 शेयर्स के लिए एक्चुअली में अप्लाई करा होगा। इसका एक्सेस एप्लीकेशन मनी कितना होगा, तो five thousand minus four thousand into चालीस रुपए, that is forty thousand. तो अब इसका डिफॉल्ट निकाल लो, इससे अलॉटमेंट ड्यू कितना हुआ, अलॉटमेंट कितना ड्यू हुआ, तो इसके 4000 शेयर्स पे एटी फाइव रुपीज के हिसाब से कितना ड्यू हुआ देख लेते हैं। चार हजार इंटू एटी फाइव, तीन लाख चालीस हजार, तीन लाख चालीस हजार वैसे इससे ड्यू थे, है ना। इसमें से इसका एक्सेस एडजस्ट हो जाएगा 40,000 का, एक्सेस एडजस्टेड 40,000। तो बैलेंस इससे मतलब कितने मुझे मिलने थे, 3 लाख रुपए। बैलेंस मुझे 3 लाख रुपए मिलने थे। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आपको लग रहा है कि ये लंबा कैलकुलेशन है तो ये 3 लाख रुपए पे आने के लिए एक शॉर्टकट तरीका भी बता सकता हूं मैं। I don't know आप लोगों को कितना, अ, डाइजेस्ट होगा नहीं होगा, बट एक यूनिटरी मैथ्स लगा के मैं इसका शॉर्टकट तरीका भी बता सकता हूं। कैसे, आप ये देखो, टोटल, टोटल 60,000 शेयर्स पे कितना पैसा मुझे मिलना चाहिए था after adjusting excess application money. Excess application money adjust करने के बाद अलॉटमेंट पे मुझे टोटल कितना पैसा मिलना था, 45 लाख रुपीस मिलना था, including premium of course, but ये तो टोटल 60,000 शेयर्स पे मिलना था। अब मिस्टर आनंद के पास कितने शेयर्स है, 4,000। तो मैं इसके यूनिटरी मैथ्स लगा के भी निकाल सकता हूं कि अगर, अ, 45 लाख रुपीस अगर 45 लाख रुपीस अगर 60,000 शेयर्स पे मिलने थे तो मिस्टर आनंद के 4000 शेयर्स पे कितने मिलने चाहिए थे? बस ये एक काइंड ऑफ कह सकते हो शॉर्टकट तरीका हो गया। जिन बच्चों को लगे कि सर बहुत लंबा कैलकुलेशन लग रहा है ये, तो उनके लिए एक ऑल्टरनेटिव है ये 3 लाख रुपया पे आने के लिए एक शॉर्टकट सिंगल लाइन का कैलकुलेशन। तो आपकी श्रद्धा आपको जो सही लगता है करो, बस साफ साफ करना अपनी वर्किंग में, ठीक है। तो मेरे को तो मेनली ये निकालना था कि इसका डिफॉल्ट कितना है, मिस्टर आनंद का डिफॉल्ट कितना है। तो कितना डिफॉल्ट किया इसने, 3 लाख रुपए का, ठीक है। अब चेक कर ले, तो हमें टोटल मिलने कितने थे, 45 लाख रुपए, जिसमें से कितने नहीं मिले, 3 लाख रुपए। तो कितने मिले होंगे इसका मतलब, अगर 45 लाख में से मुझे 3 लाख रुपए नहीं मिले तो एक्चुअली में कितने मिले होंगे, 42 लाख। एक्चुअली रिसीव मेरे को कितने हुए होंगे, 42 लाख। चेक कर लें इसको एक बार, देखो आ जाओ। तो देखो बैंक अकाउंट में डेबिट हुए कितने, 42 लाख। कितने पैसे नहीं मिले मैंने निकाल लिया, जो पैसे नहीं मिले वो डाल दिया हमने कॉल्स इन अरियर्स में। और इक्विटी शेयर अलॉटमेंट कितने से डेबिट हो गया पूरे, 45 लाख रुपीस से। I think सारी कैलकुलेशन मैंने आपको यहाँ पे दिखा दी, ये रहा 45 लाख, है ना। और आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, इक्विटी शेयर अलॉटमेंट में ना यहाँ 51 लाख से डेबिट हुआ है ना, यहाँ कितने से क्रेडिट हुआ, 6 लाख से, और यहाँ कितने से क्रेडिट हुआ, 45 लाख से। तो मतलब 51 लाख से डेबिट भी हो गया, 51 लाख से क्रेडिट भी हो गया, मतलब सारी कहानी बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट चल रही, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इतना क्लियर हो गया होगा, I hope so, right. अच्छा, अब बस अलॉटमेंट तक की कहानी थी भाई। 6 नंबर का सवाल है तो उसने कॉल वॉल नहीं घुसेड़ा, नहीं तो आपका काम ज्यादा हो जाता 6 नंबर के हिसाब से। तो उसने सिर्फ 2 इंस्टॉलमेंट्स डाली इस सवाल में। अब इसके आगे सिर्फ आपको फोरफीचर करना है, आपको फोरफीचर करना है। तो हमारा जो मिस्टर आनंद है उसके शेयर्स हमें फोरफीट करने हैं, that's it. तो बहुत सिंपल है, कैसे करोगे, equity share capital account debit, इसमें हम क्या डालते हैं, कॉल्ड अप फेस वैल्यू, कितना हमने फेस वैल्यू कॉल कर रखा है। तो ये हमने एप्लीकेशन और अलॉटमेंट दोनों कॉल कर रखा है, मतलब ये फुल्ली कॉल्ड अप है। तो इसके 4000 शेयर्स फोरफीट करे जिसपे 100 रुपए पूरा फेस वैल्यू कॉल्ड अप है। फिर सिक्योरिटीज प्रीमियम अगर रिसीव नहीं हुआ होता तो उसको भी हम लोग डेबिट करते हैं। तो इस क्वेश्चन में क्लियर है कि सिक्योरिटीज प्रीमियम पूरा का पूरा रिसीव नहीं है, तो 4000 इंटू ट्वेंटी फाइव, पच्चीस रुपए का प्रीमियम भी इससे हमें नहीं मिला हुआ। फोरफीटेड शेयर या शेयर फोरफीचर अकाउंट में आप क्रेडिट करते हो फेस वैल्यू रिसीव्ड, कितना फेस वैल्यू रिसीव हो चुका है। तो इससे कितना फेस वैल्यू रिसीव हो चुका है, एक तो 4000 शेयर्स पे 40 रुपए का एप्लीकेशन मिल चुका है इससे, प्लस जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी हमने अलॉटमेंट के अगेंस्ट एडजस्ट किया हुआ है 40,000 रुपए का, ये भी तो रिसीव्ड है, ये भी तो हमने अलॉटमेंट के अगेंस्ट एडजस्ट कर रखा है, ठीक है। तो 1,60,000 ये हो गया, 40,000 ये हो गया, तो टोटल आ गया 2 लाख रुपए। और जो नहीं मिला 3 लाख रुपए, ये हमने वापस से यहाँ पे क्रेडिट कर दिया। तो ऊपर कॉल्स इन एरियर्स 3 लाख से डेबिट हुआ, फोरफीचर के टाइम पे वापस क्रेडिट हो गया, तो calls in arrears account close हो गया। ठीक हो गई बात। अच्छा, आगे क्या बोला था क्वेश्चन एक बार वापस से पढ़ लेते हैं।
फिर हमने कितने शेयर्स इसमें से रीइशू करे थे? तीन हज़ार शेयर्स हमने बीस रुपए के डिस्काउंट पे रीइशू करे थे। तो अब देखो यहाँ पे या तो क्वेश्चन देखो बता देता है क्लियरली, खुद से लिख देता है फुल्ली पेड अप, जो रीइशूड शेयर्स हैं ये फुल्ली पेड अप है, ठीक है। अक्सर तो क्वेश्चन ये खुद ही बता देता है कि फुल्ली पेड अप है या कितने रुपए पेड अप है जो रीइशू हो रहे हैं शेयर्स। इस सवाल में नहीं बताया। तो आप एक ये भी चीज कॉन्सेप्ट में पढ़ते हो कि अगर क्वेश्चन ना बताए कि कितने रुपए पेड अप हैं जो रीइशू हो रहे हैं शेयर्स, तो हम मानते हैं जो फोरफीटेड शेयर जितने रुपए कॉल्ड अप थे, जो फोरफीटेड शेयर्स की जितनी कॉल्ड अप फेस वैल्यू थी, फोरफीटेड शेयर्स की जितनी कॉल्ड अप फेस वैल्यू थी, उतने ही रीइशूड शेयर्स की पेड अप वैल्यू होगी। पता नहीं आप कितना समझ पाए, बट ये एक छोटा सा अजम्पशन बोल लो या कॉन्सेप्ट बोल लो वो होता है, ठीक है। या तो क्वेश्चन खुद बोल देता है कि जो शेयर्स रीइशू करे वो कितने रुपए पेड अप होंगे, तो तो वेल एंड गुड। यहाँ अगर वो बोल लेता है एज फुल्ली पेड अप, है ना, इस तरह की लैंग्वेज अक्सर बोल देता है, किताब में देखना ज्यादातर क्वेश्चंस में बोल, बोल देता है कि तीन हजार शेयर्स वर रीइशूड एट इतने रुपए एज फुल्ली पेड अप, इस तरह की लैंग्वेज में बोल देता है। बट यहाँ उसने ये नहीं बोला हुआ, तो हमको अब देखना पड़ेगा कि जो शेयर्स प्रॉफिट करे थे वो कितने वैल्यू कॉल्ड अप थे, कितनी उसमें कॉल्ड अप वैल्यू थी। तो इस सवाल में पूरे सौ रुपए कॉल्ड अप थे, पूरे सौ रुपए कॉल्ड अप थे फोरफीटेड शेयर्स पे, तो इसला, इसका मतलब हम मानेंगे कि अपने आप से कि रीइशूड शेयर्स भी fully hundred rupees paid up होंगे। अगर सपोज फॉर एग्जाम्पल इस सवाल में पूरे सौ रुपए कॉल्ड अप नहीं होते, मान लो ऐसे ही बोल देता हूं एटी रुपीज कॉल्ड अप होते, तो हम रीइशूड पेड अप भी, भी जो शेयर्स रीइशू हो रहे हैं उसको भी हम लोग मानते कि एटी रुपीज ये पेड अप हुए, ठीक है। तो इस छोटी सी बात का ध्यान रखना कि कभी कभी सवाल में छुपा दे आपसे ये इंफॉर्मेशन, तो आप कहीं अटक ना जाओ कि यहाँ पे अब हम क्या करें, ठीक। तो यहाँ पे तो कोई ज्यादा परेशानी की बात नहीं है क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड रुपीज ही फुल्ली पेड अप है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बस उसी की अब यहाँ पे एंट्री हो रखी होगी, ये देखना। तो तीन हजार शेयर हमने अस्सी रुपए पे, बीस रुपए के डिस्काउंट पे किया, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी यानी एटी रुपीज पे हमने इशू किया, तो यहाँ पे कितना आ गया तीन हजार इंटू एटी रुपीज। डिस्काउंट को हम लोग फोरफीटेड शेयर है, शेयर फोरफीचर जो भी अकाउंट आप यूज कर रहे हो उस अकाउंट से एडजस्ट कर लेते हैं। तो तीन हजार शेयर्स पे हमने बीस रुपए का डिस्काउंट दिया, और ये क्योंकि फुल्ली पेड अप है तो तीन हजार इंटू सौ के हिसाब से ये शेयर कैपिटल में चला जाएगा, सॉरी सौ, सौ, ठीक है। तो I think entry clear हो गई। और लास्टली फिर आपको गेन ऑन रीइशू निकालना होता है जो आप कैपिटल रिजर्व में डालते हो। तो ये कैसे निकालोगे आप, है ना, जब when all the shares are not being reissued, जब सारे शेयर्स रीइशू नहीं होते तो हम क्या एंट्री करते हैं, मतलब कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं। हम देखते हैं कि देखो टोटल हमने दो लाख रुपए फोरफीट करे थे, टोटल हमने दो लाख रुपए फोरफीट करे थे, बट ये हमने फोरफीट करे थे कितने शेयर्स पे, चार हजार शेयर्स पे।
इसमें से तीन हज़ार शेयर्स, इसमें से तीन हज़ार शेयर्स हमने री इशू करे, तो प्रोपोर्शनेट हमारा निकल गया कि री इशूड शेयर्स में हमने कितने अमाउंट फोरफीट करा होगा। इसमें से हम देख लेते हैं कि हमने डिस्काउंट कितने का दिया, साठ हज़ार रुपए का हमने डिस्काउंट दिया। बस जो बैलेंस बच जाता है वो होता है हमारा गेन ऑन री इशू। तो इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं। तो पचास इंटू तीन डेढ़ लाख, डेढ़ लाख में से साठ गए तो कितना आ गया, नब्बे हजार। ठीक है, तो लास्टली आपका कैपिटल रिजर्व की ये एंट्री हो जाएगी। ठीक है, बस ये सवाल है आपका। हाँ, इन्होंने कोई वर्किंग नहीं दिखा रखी फॉर सम रीजन, बट आपको तो वर्किंग करनी पड़ेगी, विदाउट वर्किंग तो आप जर्नल एंट्रीज बना ही नहीं पाओगे, तो आप लोग जरूर से कर लेना वर्किंग साफ साफ। ऑलराइट, अब इसी प्रकार का चॉइस का क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर आपको लगे कि नहीं सर ये क्वेश्चन ज्यादा भारी है, ज्यादा लेंदी हो रहा है, तो आपके चॉइस भी दे रखी है। इसी तरह के सवाल में शेयर्स के चैप्टर में, शेयर्स चैप्टर के सवाल में उसने आपको चॉइस दे रखी है। तो देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, <clears throat> pass entries for forfeiture and reissue in both the following cases. तो अब यहाँ पे क्या है, दो अलग-अलग केसेस बना रखे हैं उसने छोटे-छोटे, उसके बेसिस पे आपको फॉरफीचर एंड रीइश्यू की एंट्री करनी है। अब एक बात का ध्यान रखना, जब फॉरफीचर एंड रीइश्यू बोलते हैं तो ये अंडरस्टूड होता है कि फॉरफीचर एंड रीइश्यू के साथ आपको कैपिटल रिजर्व की भी एंट्री करनी है। ये नहीं आप बोल सकते कि क्वेश्चन में तो सिर्फ फॉरफीचर और रीइश्यू के लिए लिखा था, कैपिटल रिजर्व के लिए नहीं लिखा था, इसलिए हम कैपिटल रिजर्व की एंट्री नहीं करके आए। आप ऐसा नहीं बोल सकते, क्योंकि कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करने की एंट्री रीइश्यू के बाद अपने आप चिपक के चलती है। वो अंडरस्टूड है कि अगर फॉरफीचर के बाद रीइश्यू हो रहे हैं शेयर्स, तो अगर कोई गेन ऑन रीइश्यू है तो वो अपने आप से आपको कैपिटल रिजर्व में डालना है। तो ये एंट्री आपको कैपिटल रिजर्व की अपने आप करनी पड़ेगी। तो यानी कि यहाँ पे भी तीन एंट्रीज होंगी एक केस में, फॉरफीचर की, रीइश्यू की, कैपिटल रिजर्व की। अब बी केस में भी तीन एंट्रीज होंगी, फॉरफीचर, रीइश्यू और कैपिटल रिजर्व की। पहले इस बात का मतलब दिमाग में ध्यान रख के चलना, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन पढ़ते क्या कहता है। Vikram limited forfeited 5000 shares of Rahul who had applied for 6000 shares for non-payment of allotment money of rupees 5 per share and first and final call of rupees 2 per share. तो कितने शेयर्स फोरफीट हो रहे हैं भाई? 5000 शेयर्स। और इसमें बोला है कि इसने अप्लाई करे थे 6000 शेयर्स के लिए, है ना। तो इससे आपको क्या इंटरप्रिटेशन मिला, क्या आप लोग इंटरप्रेट कर पाए कि कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रो राटा अलॉटमेंट हुई होगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं प्रो राटा अलॉटमेंट हुई होगी क्योंकि इसके नंबर ऑफ शेयर्स ज्यादा है, अप्लाइड ज्यादा है और अलॉटेड कम है, इसका मतलब प्रो राटा बेसिस में कहीं ना कहीं अलॉटमेंट हुई होगी। अच्छा, इसने क्या पे नहीं करा? इसने अलॉटमेंट का पैसा पे नहीं करा पांच रुपए पर शेयर का, और फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का पैसा पे नहीं करा। Only application money of three was paid by him. तो इससे पहले आप ब्रेकअप बना पाओगे क्या? दस रुपए का शेयर है, कहीं पे भी प्रीमियम की कोई इंफॉर्मेशन नहीं, आप चेक कर लेना, कहीं पे भी उसने प्रीमियम की कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी, इसका मतलब ये पार पे इश्यू हुए होंगे। अब इसका ब्रेकअप भी उसने कैसे थोड़ा सा कहानी बना के बता दिया, तो आप अपने हिसाब से बना लो ब्रेकअप इसका कि एप्लीकेशन पे तीन रुपए है, अलॉटमेंट पे पांच रुपए है और फर्स्ट कॉल पे कितना है, दो रुपए है, ठीक।
अच्छा, इसने क्या क्या नहीं दिया? इसने अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया, इसने फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया, राइट। अच्छा, आगे कहता है out of these 3000 shares were reissued at 12 रुपए पर share as fully paid up. देखो इसने यहां पे बोल दिया एज फुल्ली पेड अप, तो अब आपको पंगे में नहीं पड़ना कि कितने रुपए पेड अप होगा, आप सोचना नहीं, क्योंकि यहां तो उसने क्लियरली बोल दिया कि जो शेयर्स रीइश्यू हो रहे हैं वो फुल्ली पेड अप है, यानी पूरे 10 रुपए पेड अप हम मान रहे हैं, ठीक है। और ये 10 रुपए के पेड अप शेयर्स हमने 12 रुपए पे रीइश्यू करे, इसका मतलब कहीं ना कहीं जो रीइश्यू हो रहा है वो 2 रुपए के प्रीमियम पे हो रहा है, 2 रुपए के प्रीमियम पे हो रहा है, राइट। चलो करें कैलकुलेशन इसकी भी। <clears throat> चलो इसकी एक काम करते हैं, एंट्री बना लेते हैं, इसकी एंट्री करके दिखा देता हूं आपको, कहीं ऐसा लगे कि सब कुछ हम लोग <clears throat> एक मिनट देना जरा, अभी करते हैं इसको भी सॉल्व। चलिए तो और वाला पार्ट कर रहे हैं, तो इसमें मैं कैलकुलेशन भी बता दूंगा और एंट्रीज भी करते हुए चलेंगे। तो और में हम लोग पहले एक ही एंट्री करते हैं, तो खाली फोरफीचर की, रीइश्यू की और कैपिटल रिजर्व की एंट्री करनी है। तो पहले फोरफीचर की एंट्री करते हैं। इक्विटी, इक्विटी शेयर कैपिटल बोला है या शेयर कैपिटल बोला है, चलो आप कुछ भी लिख सकते हो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। Equity share capital account debit. अच्छा, ये पूरा <clears throat> पूरा कॉल्ड अप है, 5000 शेयर्स, 5000 शेयर्स पे पूरा कॉल्ड अप है 10 रुपए। एक मिनट, हाँ ठीक, ये हो गया 50,000। अच्छा, प्रीमियम का तो कोई इशू है ही नहीं, तो वो तो छोड़ दो। टू फोरफीटेड शेयर, इसकी कैलकुलेशन मुझे करनी पड़ेगी, टू फोरफीटेड शेयर, और जो पैसा नहीं मिला वो कॉल्स इन एरियर्स में डालना पड़ेगा, ठीक है। आप यहाँ पे इंडिविजुअल इंस्टॉलमेंट्स का अकाउंट भी यूज कर सकते हो, अलॉटमेंट और कॉल, आप कॉल्स इन एरियर्स भी यूज कर सकते हो, है ना। कॉल्स इन एरियर्स थोड़ा इजी रहता है क्योंकि एक ही अकाउंट यूज करना होता है, एक बार में काम हो जाता है, तो हम, हम कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट का यूज कर लेंगे। अच्छा, कैलकुलेशन देख लेते हैं फटाफट से, एक बार कैलकुलेशन चेक कर लेते हैं। इसका एक्सेस एप्लीकेशन मनी कितना होगा, एक्सेस एप्लीकेशन मनी मुझे देखना है ना कि कितने शेयर, मुझे कितने पैसे मिल चुके हैं, मुझे फोरफिटेड शेयर अकाउंट में क्रेडिट करना है कि कितने पैसे मुझे मिल चुके हैं, उसके लिए मुझे एक्सेस एप्लीकेशन मनी देखना पड़ेगा कितना है। तो इसने 6000 शेयर्स अप्लाई करे थे, जिसमें से उसके 5000 शेयर्स की अलॉटमेंट हुई, और, अ, अ, एप्लीकेशन पे कितना पैसा था, तीन रुपए, तीन रुपए एप्लीकेशन पे पैसा था, तो ये कितना आ गया, हजार इंटू तीन that is 3000, है ना। अच्छा, अलॉटमेंट पे कितना ड्यू हुआ होगा इससे, अलॉटमेंट पे कितना ड्यू हुआ होगा, 5000 शेयर्स पे 5 रुपए अलॉटमेंट पे है, तो 25,000 रुपए ड्यू हुआ होगा, जिसमें से 3,000 रुपए का एक्सेस मैंने एडजस्ट कर दिया होगा, तो बैलेंस वैसे मुझे इससे 22,000 रुपए अलॉटमेंट पे मिलने चाहिए थे, जो इसने नहीं दिए, ठीक है। साथ ही में उसने और क्या नहीं दिया, ये लिख लेता हूं allotment not received, short short में लिख रहा हूं, प्रॉपरली एग्जाम में तो आपको करना होगा, यहां शॉर्ट शॉर्ट में लिख लेते हैं। और प्लस इसने और क्या नहीं दिया, इसने फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी नहीं दिया।
फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी उसने नहीं दिया। तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे कितना था? 5000 शेयर्स पे कितना है फर्स्ट एंड फाइनल कॉल? 2 रुपए का। तो टोटल कितना नहीं मिला मुझे इससे? 32,000 नहीं मिला। टोटल 32,000 मुझे नहीं मिला। ठीक हो गई बात। चलो तो अब इस बेसिस में एंट्री कर लेते हैं यहाँ पे। तो फोरफीटेड शेयर में कितना आएगा? 5000 शेयर्स पे 3 रुपए का एप्लीकेशन मिल चुका है, प्लस ये 3000 रुपए का जो एक्सेस एप्लीकेशन बनी है ये मिल चुका है। तो ये कितना आ गया? 15 प्लस 3 18 आ गया शायद, 15 प्लस 3 18 आ गया। और कितना पैसा नहीं मिला चेक कर लो, कितना पैसा नहीं मिला? 32,000 नहीं मिला। और कैलकुलेशन ठीक होगी तो ऑटोमेटिकली आपकी जर्नल एंट्री मैच कर जाएगी, राइट। ठीक है, अब यहां पे आप अलग-अलग भी दिखा सकते हो तोड़ के कि शेयर अलॉटमेंट पे कितना नहीं मिला या फिर, अ, share first and final call पे कितना नहीं मिला। तो आपकी श्रद्धा आप कैसे भी कर सकते हो, आपको ये कॉन्सेप्ट तो पता ही है, है ना। अच्छा, रीइशू करो आप, रीइशू करो, और रीइशू प्रीमियम पे हो रहा है ये मुझे पता लग चुका है अब तक। तो कितने शेयर्स रीइशू हो रहे हैं यहाँ पे? 3000 शेयर्स रीइशू हो रहे हैं। तो 3000 इंटू कितने रुपए पे? 12 रुपए पे हो रहे हैं। तो ये हो गया 36,000। टू शेयर कैपिटल, ये एज फुल्ली पेड अप हो रहे हैं, तो 3000 पे 10 रुपए, 30,000, और 2 रुपए के प्रीमियम पे हो रहे हैं, तो टू सिक्योरिटीज प्रीमियम 3000 शेयर्स पे 2 रुपए, 6000। और लास्ट आपको थर्ड एंट्री क्या करनी है कैपिटल रिजर्व की, तो उसकी क्या एंट्री होगी? Forfeited share account debit to capital reserve. इसकी कैलकुलेशन जरूर दिखानी पड़ेगी हमको, तो फिर से वही चेक कर लो सेम वे में कि हमने कितने रुपए फॉरफीट करे थे, 18,000 रुपए हमने टोटल फॉरफीट करे। आप चेक कर लो बस अपनी फॉरफीचर की एंट्री में कि हमने कितने फॉरफीट करे। तो हमने 18,000 फॉरफीट करे थे 5,000 शेयर्स पे, जिसमें से हमने 3,000 शेयर्स रीइशू करे माइनस रीइशू का डिस्काउंट। अब ये तो प्रीमियम पे रीइशू है तो कोई डिस्काउंट नहीं है, जीरो। बस इसको सॉल्व कर लो तो ये आ जाएगा आपका, तो 18 डिवाइड बाय 5 इंटू 3, तो ये आ रहा है 10,800, 10,800। चलो एक बार फटाफट से टैली करवा लूं आपको तसल्ली के लिए, आपकी एंट्री टैली कर लेते हैं एक बार। तो देखो पहले फॉरफीचर की एंट्री यही हुई हमारी, चेक कर लेना, रीइशू की एंट्री यही हुई, कैपिटल रिजर्व की एंट्री यही हुई। I hope no problem, right. इसी प्रकार से अगला वाला भी देख लेते हैं जल्दी से, बी वाला भी।
रतन लिमिटेड फॉरफीटेड तीन हज़ार shares of rupees ten each, अब के बोल रहा है इशूड एट दो रुपए प्रीमियम, ठीक है, for non payment of first call of rupees two per share. First call नहीं मिला दो रुपए का तो हमने फोरफीट कर दिया। Final call of rupees three per share was not yet made, important line है, ध्यान रखना। फाइनल कॉल तीन रुपए का अभी हमने नहीं किया। आउट ऑफ these, फिर से वही दो हज़ार shares were reissued at rupees ten per share as fully paid, है ना। तो हमने आ, कितने दो हज़ार शेयर रीइश्यू करे दस रुपए पे, वो भी एज फुल्ली पेड अप, है ना। तो फुल्ली पेड अप मतलब दस रुपए, एज फुल्ली पेड अप मतलब दस रुपए पे हमने इसको पेड अप मान के रीइश्यू करा और दस ही रुपए पे हमने रीइश्यू करा। तो रीइश्यू कैसे पे हो रहा है, एट पार हो रहा है, ना डिस्काउंट है ना प्रीमियम है, ये एट पार हो रहा है। तो बड़े स्मार्टली इन्होंने क्या करा, तीन बेसिकली क्वेश्चन बना लिए और उसमें सब कुछ डाल दिया हमने, रीइश्यू एट डिस्काउंट भी डाल दिया, रीइश्यू एट प्रीमियम भी डाल दिया, रीइश्यू एट पार भी डाल दिया। तो इससे क्या हो रहा है, हमारा सब कुछ रिवाइज हो रहा है, बढ़िया मजा आ रहा है, है ना। तो ये हो गया दस रुपए पे रीइश्यू, ठीक है। आ जाओ, अच्छा पहले इसका ब्रेकअप बना लो, चलो यहां आ जाओ, <clears throat> बी वाला करते हैं। इसका ब्रेकअप कैसे बनेगा, ब्रेकअप जरा ध्यान से बना लेना। तो देखो दस रुपए के फेस वैल्यू का शेयर है, दो रुपए का प्रीमियम है। अब सवाल ने आपको सवाल ने आपको यह बता दिया कि फर्स्ट कॉल पे कितना है, non payment of first call of two rupees, तो दो रुपए फर्स्ट कॉल पे है और फाइनल कॉल पे तीन रुपए, ये तो बता दिया उसने। उसने ये नहीं बताया कि एप्लीकेशन पे कितना है, अलॉटमेंट पे कितना है, लेकिन आपको यह जरूर पता है कि एप्लीकेशन प्लस अलॉटमेंट में मिला के, एप्लीकेशन और अलॉटमेंट में मिला के आप देख सकते हो कि कितना होगा। हालांकि आपको इंडिविजुअली नहीं पता कि एप्लीकेशन पे कितना है, अलॉटमेंट पे कितना है, बट आपको पता है कि क्यूमुलेटिवली एप्लीकेशन और अलॉटमेंट में मिला के कितना होगा, फाइव प्लस टू, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन साइलेंट होता है तो हम हमेशा क्या मानते हैं कि प्रीमियम अलॉटमेंट पे चिपका हुआ चिपकेगा, है ना। तो इसलिए हम यहां पे क्या मानेंगे कि एप्लीकेशन और अलॉटमेंट में मिला के कितना होगा, पांच रुपए प्लस दो। हमें इंडिविजुअली नहीं पता कि एप्लीकेशन पे इंडिविजुअली कितना है, अलॉटमेंट पे कितना है, और हमको चाहिए भी नहीं। आप देखना आगे सवाल करेंगे, इसकी अब यहाँ पे जरूरत भी नहीं है इस सवाल में, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, है ना, we don't require it, है ना। अच्छा क्वेश्चन ने बोला क्या है वैसे, क्वेश्चन ने बोला है कि नालायक जो शेयर होल्डर है, जो भी है, क्या नाम है, ये नाम नहीं दिया हुआ, तो जो भी नालायक शेयर होल्डर है उसने ये नहीं दिया हमको, है ना, और इसके बाद हमने फोरफीट कर दिया शेयर। फाइनल कॉल तो अभी हमने तीन रुपए का मंगवाया ही नहीं, ये क्वेश्चन ने बोला हुआ है। समझ गए बात? चलो तो अब हम एंट्री कर सकते हैं। अच्छा इस सवाल में प्रीमियम की उसने जो प्रीमियम का मसाला है वो तो चिपका दिया, बट प्रो राटा का कोई चक्कर नहीं है इसमें, तो एक बात अच्छी हो गई। तो जल्दी से अब एंट्री कर लेते हैं, पहले फोरफीचर की एंट्री करेंगे। तो क्या एंट्री बनेगी, share capital अगर क्वेश्चन में वो इक्विटी शेयर है, प्रेफरेंस शेयर है ना बताए तो आप डायरेक्ट खाली शेयर कैपिटल लिख सकते हो, ठीक है। आपको इक्विटी वर्ड लगाने की जरूरत नहीं है, आप लगा भी सकते हो, नहीं भी लगाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर क्वेश्चन में वो क्लियरली बोल लेता है इक्विटी शेयर है तो आप फिर इक्विटी भी चिपका के हुए चलना। एक मिनट दो, चलो तो यहाँ पे कैलकुलेशन करते हुए चलते हैं। तो तीन हजार शेयर्स फॉरफीट हुए हैं into called up face value. बताओ कितना फेस वैल्यू कॉल्ड अप है अभी, कितना फेस वैल्यू कॉल्ड अप है? एक ये पांच रुपए का फेस वैल्यू कॉल्ड अप है, ये सात रुपए का फेस वैल्यू कॉल्ड अप है। तीन रुपए तो अभी कॉल्ड अप है ही नहीं, तो यानी कितना कॉल्ड अप है अभी? सात रुपए, सिर्फ सात रुपए का फेस वैल्यू कॉल्ड अप है, ठीक है। तो ये कितना आ गया? इक्कीस हजार। अच्छा, प्रीमियम रिसीव्ड है, प्रीमियम रिसीव्ड है क्योंकि हमें फर्स्ट कॉल का ही पैसा नहीं मिला, एप्लीकेशन और अलॉटमेंट का इसका मतलब मिल चुका है और, और प्रीमियम अलॉटमेंट के साथ चिपका हुआ है, तो इसका मतलब मैं बोलूंगा क्या कि प्रीमियम मिल चुका है, तो सिक्योरिटीज प्रीमियम को डेबिट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है आपको, ठीक है। अब हम फोरफीटेड शेयर को क्रेडिट करेंगे और इसमें कितना आता है, इसमें कितना आता है? सिर्फ फेस वैल्यू रिसीव। ध्यान रखना फोरफीटेड शेयर अकाउंट में कितना क्रेडिट करते हैं, फेस वैल्यू रिसीव, बस इतना आप ध्यान रखना। कोई भी केस आपका होगा उसमें आपका बैठ जाएगा फिट, ओनली फेस वैल्यू रिसीव्ड हमको डालना होता है। तो बताओ तीन हजार शेयर्स पे हमें कितना फेस वैल्यू मिल चुका? तीन हजार शेयर्स पे हमें सिर्फ पांच रुपए का फेस वैल्यू मिला हुआ है, दो रुपए तो मिला ही नहीं, तो यहां गया इंटू पांच, और जो पैसा नहीं मिला वो कॉल्स इन अरियर्स में, ठीक है, निकाल सकते हो। तो दो रुपए का हमको <clears throat> दो रुपए का फर्स्ट कॉल नहीं मिला, बस डाल दो वैल्यू, तो पंद्रह हजार ये हो गया, पंद्रह हजार ये हो गया और छह हजार ये हो गया, बस फोरफीचर की एंट्री खत्म। फटाफट से रीइश्यू की एंट्री डाल दो, bank account debit to share capital, to share capital है ना, ना प्रीमियम है ना डिस्काउंट है, तो बस इतनी एंट्री होगी। कितना अमाउंट आ जाएगा, दो हजार शेयर्स रीइश्यूड हो रहे हैं और दस रुपए पे हो रहे हैं, तो बस बीस हजार ये आ गया। और लास्ट आपकी कैपिटल रिजर्व की entry, forfeited share account debit to capital reserve. इसकी भी कैलकुलेशन बिल्कुल वैसी प्रोपोर्शनेट वे में। तो हमने कितने रुपए फॉरफीट कर रखे हैं, पंद्रह हजार रुपए हमने फॉरफीट कर रखे हैं। कितने शेयर्स में फॉरफीट किए हमने, तीन हजार पे। इसमें से कितने रीइश्यू करें, दो हजार। माइनस रीइश्यू डिस्काउंट कितना है, जीरो, कुछ भी नहीं है, बस सॉल्व कर लो इसको। तो पांच इंटू दस, पांच इंटू दो दस, I think दस हजार आ रहा है, तो बस दस हजार रुपए का आपका कैपिटल रिजर्व हो जाएगा। चलो एक बार टैली कर लें जल्दी से।
ठीक है, तो देख लो ये वाली एंट्री ठीक हो गई, ठीक है, रीइश्यू की एंट्री ठीक हो गई, कैपिटल रिजर्व की एंट्री ठीक हो गई, all is perfectly fine, right. तो देखो बढ़िया सवाल। और अच्छी बात क्या है आपकी कि इस सवाल में आपको <clears throat> इस सवाल में आपको इंटरनल चॉइस मिली। तो छह नंबर का आपका क्वेश्चन था शेयर से और आपको इंटरनल चॉइस मिली। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं। चलिए अब क्वेश्चन 24 देखते हैं, आपका अगला सिक्स मार्कर। और क्वेश्चन 24 जो है आपके एडमिशन और रिटायरमेंट में से, मतलब आपके पार्टनरशिप accounts में से, पहली किताब में से है। और इसमें भी अच्छी बात यह है कि आपको चॉइस मिले हुए हैं, ठीक है, इंटरनल चॉइस मिले हुए हैं। तो यानी शेयर्स के चैप्टर से आपका छह नंबर का सवाल आएगा, उसमें इंटरनल चॉइस होगा, और पार्टनरशिप के पार्टनरशिप accounts के चैप्टर में से आपके सिक्स मार्क का एक सवाल आएगा जिसमें इंटरनल चॉइस होगा, जो देख के लग रहा है कि एडमिशन और रिटायरमेंट में से आएगा, ठीक है। एक छह नंबर का सवाल आपके डेथ में से भी दे रखा है। एनीवे पहले हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। चलिए पढ़ते हैं क्या कहता है। अ, बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चन है वैसे तो। X and Y were partners in the profit sharing ratio of three to two, ठीक है। Their balance sheet as at thirty first March 2022 was as follows. तो आपको बैलेंस शीट दे रखी है, तो बैलेंस शीट में क्विकली एक नजर मार लो और इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रख लो कि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यहाँ पे एक जनरल रिजर्व आपको दिख रहा है। तो जनरल रिजर्व हमें डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, आपको पता है। और इसके अलावा तो आपकी नॉर्मल सी बैलेंस शीट है, नॉर्मल आइटम्स है, एज सच कुछ नहीं है। <clears throat> नीचे क्या कहता है आपसे वो देखो, Z was admitted for one sixth share, ठीक है, Z admit हुआ for one six share on the following terms. First में कहता है Z will bring rupees fifty six thousand as his share of capital but was not able to bring any amount to compensate the sacrificing partners. इसका मतलब क्या हुआ कि वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज का कैपिटल तो लाया, लेकिन वो प्रीमियम फॉर गुडविल नहीं ला पाया, प्रीमियम फॉर गुडविल नहीं लाया Z, ठीक है। तो अब आपको पता है कि प्रीमियम फॉर गुडविल अगर इनकमिंग पार्टनर नहीं लाता तो हम उसके करंट अकाउंट को डेबिट करते हैं, यानी कि यहाँ पे हमें Z के करंट अकाउंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और देखो सेकंड में उसने गुडविल की वैल्यू बत-, बता दी फर्म की 84,000, तो इसमें Z का शेयर कितना बनेगा, इंटू वन बाय सिक्स, तो ये बनेगा, आ, 14,000 शायद, है ना, 14,000 बनेगा। तो इस प्रकार से आपको इसमें करना है। अच्छा, ये 14,000 का जो एक गुडविल का इसका शेयर निकला, ये हम Z के करंट अकाउंट में डेबिट करेंगे और ये किसको दे देंगे हम लोग, किसको दे देंगे हम लोग, ये हम लोग एक्स और वाई को दे देंगे। किस रेशियो में? सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। कितना होगा सैक्रिफाइसिंग रेशियो? एक बार देखो जरा पूरे सवाल में, क्या न्यू रेशियो गिवन है? The answer is no. जब न्यू रेशियो गिवन नहीं होती तो sacrificing ratio is equal to old ratio, मतलब न्यू रेशियो गिवन नहीं होती और क्वेश्चन साइलेंट होता है कि आ, नया पार्टनर कैसे कैसे शेयर ले रहा है, then हम लोग मानते हैं कि old ratio is equal to sacrificing ratio. तो यहाँ पे सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगी three is to two, three is to two की सैक्रिफाइसिंग रेशियो होगी। तो आप चौदह हजार को थ्री इज टू टू में बांट दोगे, तो बांट के खत्म करते काम। जब करना शुरू ही किया तो कर ही लेते पूरा काम। तो इसका एटी फोर हंड्रेड आ रहा है और इसका आ रहा है fifty six hundred, eighty four hundred and fifty six hundred. तो जनरल एंट्री भी लिख लेता हूं इसकी यहीं पे, Z's current account debit to X capital account to Y's capital account, चौदह हजार, चौरासी सौ, छप्पन सौ। ठीक, ये एंट्री बन गई आपकी। चलो आगे बढ़ते हैं, क्या कहता है थर्ड में कह रहा है plant and machinery were found to be under valued by fourteen thousand और building was to be brought up to rupees one lakh nine thousand. तो अंडर वैल्यूड बोला हुआ है बाय फोर्टीन थाउजेंड और बिल्डिंग कह रहा है कि हमें ऊपर लाना है कितने पे, एक लाख नौ हजार पे, up to one lakh nine thousand. तो यहाँ पे बाय और टू शब्द जो होते हैं इसका रेलिवेंस I hope आप लोग समझते होंगे अब तक। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि प्लांट एंड मशीनरी को चौदह हजार रुपए से बढ़ाना है और बिल्डिंग को हमें एक लाख नौ पे लेके आना है। तो बिल्डिंग की अभी वैल्यू चल रही है नाइनटी एट थाउजेंड, तो इसको नाइनटी एट थाउजेंड से बढ़ा के हमको वन लाख नाइन थाउजेंड करना है, यानी कितने रुपए से बढ़ाना है हमको, ग्यारह हजार रुपए से बढ़ाना है। ठीक, तो ये किसका पॉइंट हो गया, रीवैल्यूएशन अकाउंट से रिलेटेड ये पॉइंट हो गया। फोर्थ में कहता है ऑल डेटर्स आर गुड, सारे डेटर्स अच्छे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक प्रोविजन दे रखा है सात हजार का, तो अब आपको प्रोविजन की आवश्यकता नहीं है because all the debtors are good, that means आपको ये प्रोविजन अब हटाना है। ठीक, अच्छा फिफ्थ पॉइंट क्या है, अब फिफ्थ पॉइंट है आपका फेवरेट कैपिटल एडजस्टमेंट में से। Capitals of X and Y will be adjusted on the basis of Z share and adjustments will be done by opening necessary current accounts. तो आपको करंट अकाउंट का इस्तेमाल करना है, पहली बात उसने बोल दिया, और आपको Z के कैपिटल के बेसिस पे प्रोपोर्शनेट एडजस्टमेंट करनी है बाकी पार्टनर्स की, मतलब X और Y की भी। ठीक है, तो ये आपका कैपिटल एडजस्टमेंट का पॉइंट हो गया। रिक्वायरमेंट है आपको प्रिपेयर करो रिवैल्यूएशन अकाउंट और partners capital account, balance sheet बनानी नहीं है आपको। ठीक है, चलो कर ही लेते हैं इसको, ठीक है। थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा, वीडियो लंबी हो जाती है, बट कर लेते हैं। तो आप लोग चाहे तो मेरे साथ साथ कर सकते हैं, और अगर आपने इस क्वेश्चन सॉल्व कर रखा होगा तो आप स्किप कर लेना इसको भाई, उसका ऑप्शन तो आपके पास है ही, ठीक है। तो रीवैल्यूएशन अकाउंट इसमें फटाफट से बना लेते हैं जल्दी जल्दी से। तो आप लोग अपने पास क्वेश्चन खोल के रखना, तो क्वेश्चन से आप लोग फिगर्स देख देख के करते हुए रहना, और अगर आप मेरे से आगे बढ़ जाओ तो वीडियो को स्किप कर लेना भाई, रिकॉर्डेड वीडियो की ये फायदा तो है ही भाई, आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हो, देख सकते हो। चलो जी आ जाओ, तो जल्दी से बनाते हैं हम लोग रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो सबसे पहले क्वेश्चन ने क्या बोला हुआ है कि प्लांट एंड मशीनरी को चौदह हजार रुपए से बढ़ाना है, तो बढ़ा दो, शॉर्ट शॉर्ट में लिख लेता हूँ, by plant and machinery fourteen thousand. Building को भी आपको हमने बोला था कितने रुपए से बढ़ाना है, ग्यारह हजार से, तो बिल्डिंग भी बढ़ा देते हैं ग्यारह हजार से। ऑल डेटर्स आर गुड बोला था, मतलब हमें प्रोविजन की आवश्यकता नहीं है, तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट जो है इसकी आवश्यकता नहीं है, तो ये भी खत्म कर देंगे। तो ये फायदा है ना, प्रोविजन हट रही है, लाइबिलिटी हट रही है, तो फायदा है, ठीक, और तो कुछ है नहीं। तो यह नेचुरल सी बात है, यहाँ पे क्या बचेगा, gain on realisation, sorry on revaluation, gain on revaluation कितना बच रहा है, पच्चीस ही हो गया, बत्तीस हजार, बत्तीस हजार बच रहा है, जिसको आप पुराने पार्टनर्स में बांट दोगे एक्स और वाई में। चलो चलो जो इसको बांट देते हैं कि क्या रेशियो है, थ्री इज टू टू, तो थर्टी टू थाउजेंड को थ्री इज टू टू में बांट देते हैं, तो ये आ रहा है उन्नीस दो सौ और ये आ रहा है बारह आठ सौ, ठीक है जी। चलो तो फटाफट से आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तो मैं जल्दी से फॉर्मेट बना लेता हूं, आप लोग भी चाहे तो पहले फॉर्मेट बना लो। चलिए जी, तो मैंने एक फॉर्मेट छोटा सा बना लिया है। अब इसमें हम लोग सारी चीजें डालते हैं। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस डाल दो, बैलेंस बीडी <coughs> एक लाख उन्नीस, एक लाख बारह, इसका तो कुछ भी नहीं। उसके बाद आप जनरल रिजर्व बांट दो, सबसे पहले जनरल रिजर्व <coughs> एक्सक्यूज मी बांट दो, तो चौदह हजार को बांटना है, तो ये आ रहा है एट्टी फोर हंड्रेड। ये ऑलरेडी हम बांट चुके थे ना चौदह हजार को थ्री टू टू में, गुडविल में, फालतू में दोबारा से मैंने बांटा, चलो कोई बात नहीं। जनरल रिजर्व बढ़ गया। उसके बाद क्या करो, उसके बाद रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट ले लो, रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट ले लो, कितना था, उन्नीस दो सौ बारह आठ सौ, उन्नीस दो सौ बारह आठ सौ, ठीक है। अच्छा वो कैपिटल भी लाया <clears throat> capital भी लाया तो कैपिटल ले लो जेड का बाय कैश। कैश क्यों यूज कर रहा हूं? क्योंकि बैलेंस शीट में कैश इन हैंड दे रखा है। आप वैसे बैंक भी यूज कर सकते हो, वो अलग बात है, बट क्योंकि बैलेंस शीट में कैश ही दे रखा है तो मैं यहाँ पे कैश का ही इस्तेमाल कर रहा हूं। ठीक, तो 56,000 का कैपिटल आया तो यहाँ पे डाल दो 56,000। इसके अलावा जो आपने गुडविल की एंट्री करी, गुडविल की एंट्री मैंने कहाँ करी, शायद मैंने इधर करी ना, I think इधर ही कर दी थी मैंने गुडविल की एंट्री। तो इधर से चेप लो, पोस्टिंग कर लो इसकी, बाय जेड्स करंट अकाउंट, तो उन्नीस दो सौ, sorry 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 उन्नीस दो सौ नहीं, एटी फोर हंड्रेड और फिफ्टी सिक्स हंड्रेड यही थी ना, हाँ एटी फोर हंड्रेड और फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। ठीक। अच्छा, और कोई पॉइंट नहीं, और कोई पॉइंट नहीं है। चलो, तो अब हम लोग कैपिटल एडजस्टमेंट की ओर बढ़ सकते हैं। तो कैपिटल एडजस्टमेंट के लिए उसने क्या बोला था? कैपिटल एडजस्टमेंट के लिए उसने बोला था कि Z के कैपिटल के बेसिस पे आपको कैपिटल को एडजस्ट करना है, X और Y के कैपिटल को, राइट। तो चलो तो टोटल का यहाँ पे लाइन खींच देते हैं पहले और फिर वर्किंग में कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो कैसे करना होता है, जब हमें इनकमिंग पार्टनर के कैपिटल के बेसिस में एडजस्टमेंट करनी होती है तो पहले हम टोटल कैपिटल निकालते हैं on the basis of incoming partners. तो यहाँ पे इनकमिंग पार्टनर कौन है? Z। तो on the basis of Z's capital. और ये कैसे निकालते हैं? जितना कैपिटल लाया नया पार्टनर, तो यहाँ 56,000 लाया, into reciprocal of new partner share, incoming partner का जो प्रॉफिट शेयर है उसके रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो into six by one, into six by one, तो ये कितना आ रहा है? ये आ रहा है three lakh thirty six thousand. तो टोटल कैपिटल आ गया। फिर इस टोटल कैपिटल को हम लोग न्यू रेशियो में बांट देते हैं सारे पार्टनर्स में, ठीक। तो तीनों पार्टनर्स में बढ़ जाएगा एक्स, वाई और जेड। अब जेड की जो नेचुरल सी बात है भाई, जेड के बेसिस पे ही हमने कैलकुलेशन करी तो जेड को तो तीन, जेड का तो छप्पन ही आएगा, ये तो हमको पता ही है। और बाकी पार्टनर का हमको निकालना पड़ेगा छप्पन, बाकी पार्टनर का हमको निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके लिए हमको क्या निकालना पड़ेगा? न्यू रेशियो। फटाफट से एक बार जरा जल्दी से न्यू रेशियो की भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो कैसे करोगे यहाँ पे? केस नंबर वन वाला केस है ना, है ना, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है। तो यहाँ पे आप कैसे करते हो? आप पहले रिमेनिंग शेयर निकालते हो, पहले रिमेनिंग शेयर निकालते हो तो one minus one by six that is five by six. फिर आप इस रिमेनिंग शेयर को मल्टीप्लाई कर देते हो किससे, ओल्ड रेशियो से, एक्स और वाई। तो five by six into old ratio कितना था, थ्री टू टू था ना, तो इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे थ्री बाई फाइव से। वाई को आप फाइव बाई सिक्स को टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो एक बार चेक कर लो कितना आ रहा है, पंद्रह बटे तीस, ये आ रहा है दस बटे तीस। और जेड का शेयर कितना है, जेड का शेयर है वन बाय सिक्स, तो ऊपर नीचे फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे कॉमन लाने के लिए, तो फाइव बाय थर्टी। तो न्यू रेशियो कितनी हो गई, fifteen is to ten is to five, या फिर इसको और सिंप्लीफाई कर दो फाइव से डिवाइड करके, तो three is to two is to one, three is to two is to one. तो ये न्यू रेशियो हो गई। तो बस इसी रेशियो में आपको बांटना है इस कैपिटल को। तो एक्स का कितना आएगा, तीन लाख छत्तीस इंटू थ्री बाई सिक्स, और इसका आएगा तीन लाख छत्तीस इंटू टू बाई सिक्स। चलो तो इसका तो आधा हो गया, टू वन ज़ा सिक्स ज़ा एट ज़ा शायद, है ना। और इसको थ्री से डिवाइड करो, वन वन टू, और इसका तो छप्पन आ ही रहा है, ठीक। तो बस ये अब आपका क्लोजिंग बैलेंस बन जाएगा आपके कैपिटल में। तो एक लाइन, एक दो लाइन की जगह छोड़ के फिर लिखना टू बैलेंस सीडी। तो इसका तो छप्पन है, एक्स का कितना निकाला मैंने, एक लाख अड़सठ हजार, और वाई का कितना निकाला, एक लाख बारह हजार, ठीक है, एक लाख बारह हजार, ठीक है। अब सवाल ने क्या बोला था, सवाल ने बोला था कि आपको एडजस्टमेंट करने के लिए पार्टनर्स का करंट अकाउंट खोलना है। तो फटाफट से एक बार नजर मार लो कि बैलेंस किस किस पार्टनर का कितना बच रहा है। तो मैं पहले एक्स का निकालूं, जेड का तो क्लोज हो गया, देखो जेड का तो अकाउंट क्लोज हो गया, जेड का अकाउंट तो क्लोज हो गया, तो इसको तो बंद ही कर देते हैं। एक्स और वाई का हमें क्लोज करना है, तो एक्स का एक मिनट मैं एक्स का क्लोज कर देता हूँ, बैलेंस निकाल लेता हूँ जल्दी से। तो एक्स का बैलेंस बच रहा है यहाँ पे तेरह हजार, मैं दूसरे पेन से लिख लेता हूँ तेरह हजार इधर, ठीक है। और वाई का किधर बच रहा है, वाई का इधर बचेगा, पता ही लग रहा है, देखिए कितना बचेगा, फिफ्टी सिक्स प्लस बारह आठ सौ प्लस फिफ्टी सिक्स, तो ये वाई का बच रहा है चौबीस हजार। तो इसके लिए क्वेश्चन ने क्या बोला था कि आप करंट अकाउंट का यूज करो, तो यहां हम लिख देंगे बाय एक्स करंट अकाउंट, यहां हम लिख देंगे टू वाइज करंट अकाउंट।
ठीक, तो टोटल भी डाल देता हूँ, अकाउंट को टोटल भी कर लेता हूँ। यहाँ आ रहा है वन लाख सिक्सटी एट, यहाँ आ रहा है वन लाख थर्टी सिक्स, शायद वन लाख थर्टी सिक्स। बस फटाफट फटाफट मेरा ये सवाल खत्म हो गया। तो एक बार जरा मार्किंग स्कीम में देखें कि हमें नंबर कैसे कैसे मिलने वाले हैं इस सवाल में। मार्किंग स्कीम में देख लेते हैं, ये रहा ना, यही है। तो एक बार आंसर पहले टैली कर लो, मीन यहाँ से टैली हो जाएगा, ये आ गया चौबीस, ये आ गया तेरह, चौबीस और तेरह। ठीक है, पहले इतना टैली हो गया, टोटल वगैरह सब टैली हो रहा है, I think so, कोई दिक्कत नहीं। बट नंबर कैसे दे रहे हैं जरा एक बार चेक करें। अरे भाई कैसी मार्किंग स्कीम है बताओ, बता ही नहीं रहे मार्किंग स्कीम में ढंग से बता ही नहीं रहे कि कितने नंबर किस, किसके लिए मिलेंगे। तो चलो जो भी है, नहीं दिया हुआ, मुझे लगा उन्होंने दिया होगा, बट उन्होंने मार्किंग स्कीम में नहीं बताया कि छह नंबर कैसे कैसे मिलेंगे। चलो फिर हम बराबर बराबर मान लेते हैं, या हम मान लेते हैं कि रिवैल्यूएशन का एक नंबर होगा, क्योंकि रिवैल्यूएशन अकाउंट में कम मेहनत करनी है, तो मैं मान लेता हूं कि रिवैल्यूएशन अकाउंट में एक नहीं सॉरी दो नंबर होगा रिवैल्यूएशन अकाउंट का, और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का चार नंबर होगा, क्योंकि इसमें ज्यादा वर्किंग वगैरह बहुत सारी करनी थी। तो ऐसी ब्रेकअप में मोटा मोटा मान लेता हूं, ठीक है, हालांकि उन्होंने ऑफिशियली नहीं बता रखा, ठीक है। तो इसी प्रकार से अगला सवाल भी देखें चॉइस का, आ जाओ। तो ये तो भाई एडमिशन से क्वेश्चन था, दूसरा चॉइस में उसने रिटायरमेंट में से दे रखा है, तो ये सवाल भी पढ़ लेते क्या कहता है। P Q and R were partners in a firm sharing profits in the ratio of three to two to one respectively. On thirty first March two thousand twenty two the balance sheet of the firm stood as follows. तो फिर से वही थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 की एक बैलेंस शीट दे रखी है, तो अब बैलेंस शीट में नजर मार लो, राइट, कैपिटल तो दे ही रखे आपको, साथ ही में अगर आप यहाँ पे आप एसेट साइड में झांकोगे तो आपको एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस दे रखा है। एसेट साइड पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस होने का मतलब क्या है, accumulated losses. Accumulated losses. Liability side में अगर प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस होता है तो वो क्या होता है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स। एक्यूमुलेटेड लॉसेस को हम deferred revenue expenditure sorry fictitious asset की तरह ट्रीट करते हैं, तो बेसिकली हम इसको राइट ऑफ कर देते हैं पुराने पार्टनर्स में उनके ओल्ड रेशियो में, ठीक है। चलो फिर कहता है Q retired on the above, uh, mention date on the following terms. तो क्यू रिटायर हो गया, building to be appreciated by सात हजार, a provision for doubtful debt is to be made at five percent, goodwill of the firm is valued at rupees eighteen thousand. तो गुडविल है फर्म की कितनी, अठारह हजार। और आगे देखो क्या लिखा है, adjustments to be made by raising and writing off the goodwill. अब cbse ने goodwill raise and write off वाला जो पॉइंट था पिछले दो सेशन में तो हटा दिया था, और मैं आपको बता देता हूं, गुडविल रेज और राइट ऑफ करने वाला जो पॉइंट होता है ये आपके ए एस ट्वेंटी सिक्स का वायलेशन होता है। क्लियरली ए एस ट्वेंटी सिक्स आप पढ़ चुके हो कि ए एस ट्वेंटी सिक्स क्या कहता है, ओनली परचेज गुडविल को ही हम अपनी किताब में रिकॉर्ड कर सकते हैं, वरना नहीं रिकॉर्ड कर सकते, है ना। तो उसका वायलेशन हो जाता है रेज और राइट ऑफ में। फिर भी इस बार आपके सिलेबस में ये डाल रखा है, तो आपकी अगर आप, मुझे नहीं पता आप कौन सी किताब से पढ़ते हैं, अगर आप टी एस गरेवाल से पढ़ते हैं तो आपका जो सेकंड वॉल्यूम है उसमें उन्होंने एंड में एडेंडम में raising and writing off goodwill का, अ, कवरेज का रखा है। मेन बुक में उन्होंने नहीं करा कवर, कवरेज, उन्होंने बोला कि यार अगर पिछले दो सेशन में हटा दिया था, कुछ सोच समझ के हटाया होगा भाई कि ए एस ट्वेंटी सिक्स का वायलेशन है, वो सोच के उन्होंने फर्स्ट बुक में उसे नहीं डाला। बट उसके बाद cbse ने जब सिलेबस रिलीज किया तो उन्होंने फिर से डाल दिया raising and writing off goodwill. इस वजह से क्या हुआ कि उनको सेकेंड बुक में जब उन्होंने रिलीज करी उसमें एडेंडम फॉर्म में उनको डालना पड़ा, ठीक है। तो now it is very well in your syllabus, although it is a violation of A S twenty six, ठीक है। तो ये पहले मैंने आपको एक क्लैरिटी दे दी, तो मैं यहां पे बता दूंगा कि आपको इसको कैसे करना है, ठीक है। गुडविल रेज और राइट ऑफ कैसे करना है यहाँ पे, वो मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। चलो फोर्थ पॉइंट पढ़ते हैं। Rupees 2800 was to be paid to Q, uh, immediately and the balance to in his capital account to be transferred to his loan account carrying interest as per the agreement. तो जो भी ड्यू अमाउंट आएगा क्यू का, उसमें से अट्ठाईस सौ रुपए तो हम लोग हाथ के हाथ दे देंगे कैश में, और बैलेंस को हम लोग क्यू के लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। फिफ्थ में कहता है remaining partner decided to maintain equal capital balances by opening current account. तो यहां पे फिर से वो कैपिटल एडजस्टमेंट का पॉइंट डाल दिया उसने। उसने बोला कि एक्स और वाई, सॉरी एक्स और वाई नहीं, रिमेनिंग पार्टनर कौन है यहाँ पे, पी और आर। तो पी और आर चाहते हैं कि उनका जो कैपिटल बैलेंस है वो इक्वल इक्वल हो जाए, ठीक है। तो ये भी हम लोग डील कर लेंगे। रिक्वायरमेंट क्या है, वही रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ और पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाओ। चलिए तो मैं एक काम करता हूं, पहले मैं सारे फॉर्मेट तैयार कर लेता हूं, फिर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। चलिए जी, मैंने तो सारे फॉर्मेट्स तैयार कर लिए, तो जल्दी से अब इसको <clears throat> सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले उसने बोला था building is to be appreciated by सात हजार, तो बिल्डिंग हमें सात हजार रुपए से बढ़ानी है, तो बाय बिल्डिंग अकाउंट सात हजार। फिर कहता है provision for doubtful debt is to be maintained at five percent on debtors. तो एग्जिस्टिंग प्रोविजन कुछ नहीं है तो आपको बनानी पड़ेगी, तो to provision for doubtful debts, तो पांच परसेंट निकाल लो। डेटर्स कितने दे रखे हैं, आठ हजार के, चलो मैं लिख लेता हूं, आठ हजार के डेटर्स हैं, इसका पांच परसेंट आपको प्रोविजन मेंटेन करना है। तो ये कितना आ गया, ये आ गया चार सौ, ठीक। और, और अच्छा, और कोई भी नहीं है क्या? चलो मैंने इतना बड़ा रिवैल्यूएशन अकाउंट बना दिया, तो और तो I don't think कोई पॉइंट है, तो बस आप क्लोज कर लो इसको। तो गेन बच रहा है रिवैल्यूएशन का, देख लेते कितना, छह हजार छह सौ।
छह हजार छह सौ का क्या बच रहा है? रीवैल्यूएशन का gain, to gain on revaluation. इसको पी क्यू और आर में बांट दो। रेशियो कितना दे रखा है पी क्यू और आर का? Three two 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 one, तो इसको three two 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 one में बांट देते हैं, तो ग्यारह सौ इंटू तीन हो गया तैंतीस सौ, ग्यारह सौ इंटू दो हो गया बाईस सौ, और ग्यारह सौ इंटू एक हो गया ग्यारह सौ, बाईस सौ और ग्यारह सौ। ठीक है जी, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट तो बस फट से बन गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो कैपिटल अकाउंट बनाते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले हम लोग ओपनिंग बैलेंस डाल देते हैं बाय बैलेंस बीडी। तो पी का है पंद्रह, क्यू का है दस, आर, आर का है दस, आर का भी दस है। चलो पीएनएल का डेबिट बैलेंस है, एक्यूमुलेटेड लॉस दे रखा है, इसको सबसे पहले राइट ऑफ कर देते हैं। तो कितना है बारह सौ को हमें three two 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 one में, अ, राइट ऑफ करना है, तो छह सौ, चार सौ, दो सौ, ठीक, ओके। फिर रीवैल्यूएशन का गेन डाल दो पहले, by revaluation account. Revaluation account कितना था? तैंतीस सौ, बाईस सौ और ग्यारह सौ, ठीक। चलो इसके अलावा अब आपको गुडविल की एंट्री करनी है, ठीक है। तो गुडविल की एंट्री मैं यहां करके दिखाता हूं। तो raising and writing of goodwill उसने बोला था, raising and writing of goodwill. तो raising and writing of goodwill के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले गुडविल को हमें अकाउंट में, अपने accounts में रेज करना पड़ेगा, मतलब गुडविल का अकाउंट हमें खोलना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, गुडविल का अकाउंट खोलते हैं। तो गुडविल अकाउंट खोलना मतलब एक एसेट अकाउंट खोलना, मतलब उसको डेबिट करना। और ये कैसे खोलते हैं, हम पुराने सारे पार्टनर्स में इसको खोल देते हैं उनके ओल्ड रेशियो में, उनके ओल्ड रेशियो में। तो कितना है गुडविल की वैल्यू? अट्ठारह हजार। तो अट्ठारह हजार हो गया। इसको three two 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 one में खोल देंगे तो इसका आएगा नौ हजार, इसका आएगा छह हजार, इसका आएगा तीन हजार। ठीक हो गया। अच्छा, तो ये हो गया रेजिंग ऑफ गुडविल। फिर हमें अब गुडविल राइट ऑफ भी करनी होती है। अब गुडविल राइट ऑफ करने के लिए आपको गुडविल अकाउंट को अब क्रेडिट करना पड़ेगा वापस। गुडविल अकाउंट को अब आपको क्रेडिट करना पड़ेगा, है ना। <clears throat> अब ये आप कैसे करते हो, राइट ऑफ जब आप करते हो तो आप ये कंटिन्यूइंग पार्टनर्स में करते हो उनके न्यू रेशियो में, तो पी और आर में अब ये राइट ऑफ होगा उनके न्यू रेशियो में। सर न्यू रेशियो कितनी होगी, है ना, अब न्यू रेशियो तो क्वेश्चन में बता नहीं रखी, न्यू रेशियो क्वेश्चन में बता नहीं रखी, तो ओल्ड रेशियो ही जो पी और आर की अपनी अपनी है वही उनकी न्यू रेशियो हो जाएगी। तो इसको हम लोग थ्री इस टू वन देख लेना, थ्री इस टू वन में इसकी जो न्यू रेशियो उसमें हम लोग इसको बांट देंगे। तो एक बार बांट देता हूं मैं इसको, तो ये आ रहा है पैंतालीस सौ और इसका आएगा साढ़े तेरह हजार, ठीक। तो ये एंट्री इसकी बन जाती है, ठीक है। अच्छा, मैं वैसे आपको बता देता हूं, वैसे आप जो गुडविल की एडजस्टमेंट करते हो कैसे करते हो, आप, अ, कंटिन्यूइंग पार्टनर को डेबिट करते हो टू, अ, रिटायरिंग पार्टनर, ये एंट्री करते हो। तो आप एक बार चाहे तो करके देख लेना कि आप वैसे जो गुडविल की एडजस्टमेंट आप कैपिटल अकाउंट के थ्रू करते हो वो करके देखना, उससे आपका यही नेट इफेक्ट आएगा। पहले आप इस एंट्री का अगर नेट इफेक्ट निकालोगे तो नेट इफेक्ट देख लो कैसे हो रहा है। पी को हम लोग साढ़े तेरह से डेबिट कर रहे हैं और नौ हजार से क्रेडिट कर रहे हैं, तो मैं कह सकता हूं नेट में हम लोग पी को कितने रुपए से डेबिट कर रहे हैं, साढ़े चार हजार से। सिमिलरली क्यू देखो, क्यू क्रेडिट हो रहा है छह हजार से, डेबिट किसी भी अमाउंट से नहीं हो रहा, तो टू क्यू हो गया छह हजार। और आर देख लो, आर हम साढ़े चार से डेबिट कर रहे हैं और तीन हजार से क्रेडिट कर रहे हैं, तो नेट में मैं कह सकता हूं आर को हम लोग पंद्रह सौ रुपए से डेबिट कर रहे हैं, ठीक। तो देखो नेट एंट्री मेरी ये बन रही है। देखो गुडविल अकाउंट तो क्लोज हो रहा है, डेबिट भी हो रहा है अट्ठारह से, क्रेडिट भी हो रहा है अट्ठारह से, तो खत्म हो रहा है, नेट इफेक्ट में मेरी एंट्री बन रही है। अब आप अपनी नॉर्मली जैसे गुडविल की एंट्री करते हो वो करके कर देखना, तो आपकी यही एंट्री बनेगी। कैसे करोगे आप? आप बोलोगे क्यू का वैसे शेयर कितना मिलना चाहिए, तो अट्ठारह हजार का अगर गुडविल है तो इसमें इसका शेयर होना चाहिए टू बाय सिक्स, ठीक है। और इसको आप लोग गेनिंग रेशियो में बांट देते हो। अब यहां पे गेनिंग रेशियो कितना होगा, three two one, three two one, तो बस इसको आप थ्री टू वन में बांट दोगे तो आपका यही एंट्री बन के आएगी, ठीक है। बस इसको करने का ये लंबा तरीका है, right, but this is violation of, uh, A S twenty six, ठीक है। इसका मतलब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आप रेजिंग राइटिंग ऑफ करो, चाहे आप ऐसे नेट एंट्री करके करो, आपका अल्टीमेटली आंसर सही होगा, आंसर सेम ही आएगा, आंसर में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। फिर भी क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है तो हमें फिर ये रेजिंग एंड राइटिंग ऑफ ही करना पड़ेगा। I hope this is clear to you, right. चलो जी वापस से आते हैं अपने मेन आंसर में। तो अब हम अपनी इस एंट्री की पोस्टिंग कर लेते हैं। तो यहां लिखेंगे बाय गुडविल, यहां लिखेंगे टू गुडविल। तो बाय गुडविल कितना कितना आ रहा है, नौ छह तीन, नौ छह तीन, और इसमें कितना कितना आ रहा है? साढ़े तेरह और साढ़े चार, साढ़े तेरह साढ़े चार, क्यू को कुछ भी नहीं। ठीक, तो ये एंट्री हो गई आपकी। और कुछ और कुछ और कुछ देखें तो और तो मेरे ख्याल से आप यहाँ पे कुछ नहीं है। इसके अलावा सवाल ने बोला था, सवाल ने बोला था कि हम लोग 2800 हाथ के हाथ क्यू को दे देंगे, तो दे दो भाई, क्यू को 2800 दे दो, टू कैश 2800। और बैलेंस के लिए हम लोग क्यू का लोन अकाउंट खोल लेंगे और क्यू के लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। तो फटाफट से एक बार निकाल लेते हैं कि कितना बच रहा है। क्यू का अकाउंट क्लोज करके देखते हैं तो टोटल कितना आ रहा है, सोलह अठारह, अठारह दो सौ टोटल आ रहा है, जिसमें से बत्तीस सौ माइनस करो तो शायद पंद्रह हजार बच रहा है। एक बार चेक कर लेना, मैंने जल्दबाजी में कर लिया है, तो पंद्रह हजार बच रहा है। तो एक काम करें, हाथ के हाथ इसको टैली करते हुए चलते हैं, सारी चीजों को टैली करते हुए चलते हैं। चलो आपको मैं सजेस्टेड आंसर से टैली कराते हुए चलता हूं। तो ये देखो ये आ गया हमारा पंद्रह हजार। ठीक, कोई दिक्कत नहीं I think so. Okay, अब पी और आर की बात करो तो पी और आर के लिए उसने क्या बोला था? पी और आर के लिए बोला था उसने कि आपको, मतलब पी और आर चाहते हैं कि उनका जो कैपिटल हो इक्वल हो जाए, इक्वल इक्वल हो जाए उनका कैपिटल। तो उसके लिए आप पहले देखो एडजस्टेड कैपिटल्स कितने आ रहे हैं। सर एडजस्टेड कैपिटल्स मतलब वैसे बैलेंस देखो कि वैसे बैलेंस कितना आ रहा है पी और आर का। चलो देखो तो पी का देखो कितना बैलेंस बच रहा है, पंद्रह तीन अठारह तीन सौ प्लस नौ सत्ताईस तीन सौ, सत्ताईस तीन सौ में से आप चौदह एक सौ माइनस करो, सत्ताईस तीन सौ में से चौदह एक सौ माइनस करो तो ये बच रहा है तेरह दो सौ। पी का बच रहा है तेरह दो सौ। चलो आर का देखो, आर का टोटल आ रहा है चौदह एक सौ, इसमें से फोर्टी सेवन हंड्रेड माइनस करो तो ये बच रहा है ninety four hundred, ninety four hundred. तो पी का एडजस्टेड बैलेंस आ रहा है तेरह दो सौ, आर का एडजस्टेड बैलेंस आ रहा है नाइनटी फोर हंड्रेड। इसका टोटल करो जरा फटाफट से, कितना आ रहा है ये बाईस छह सौ शायद। तो ये हो गया आपका टोटल कैपिटल। अब दोनों ये चाहते हैं पार्टनर्स कि अब ये जो हमारा कैपिटल है ये अब इक्वल इक्वल हम कंट्रीब्यूट करें, इक्वल इक्वल कंट्रीब्यूट करें। तो इक्वल इक्वल कितना आएगा, पी का भी आएगा ग्यारह तीन सौ और <clears throat> are का भी आएगा ग्यारह तीन सौ। तो ये इनका क्लोजिंग बैलेंस बच जाएगा, टू बैलेंस सीडी ग्यारह तीन सौ, ग्यारह तीन सौ। और बैलेंस के लिए उसने क्या बोल रखा है कि हम करंट अकाउंट का यूज करेंगे। देख लेना इस सवाल में भी उसने करंट अकाउंट का यूज करने बोला हुआ है। अच्छा, इन सवालों में अगर क्वेश्चन ना बोले, ऊपर हमने एडमिशन का भी क्वेश्चन करा, यहां पे भी उसने हम कर रहे हैं, दोनों जगह उसने बोल रखा था कि हमें करंट अकाउंट ओपन करना है। बट अगर क्वेश्चन नहीं बोलता कि करंट अकाउंट ओपन करना है तो फिर हम लोग उस केस में कैश अकाउंट का या बैंक अकाउंट का यूज करते हैं। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन बोलेगा करंट अकाउंट का यूज करो तो, तो आप यूज करोगे, वरना आप लोग कौन सा यूज करोगे, आप कैश या बैंक का अकाउंट यूज करेंगे। ठीक है, तो ये बात आप लोग प्लीज ध्यान रखना।
चलो अब बैलेंस देखते हैं। तो आ, पी को पहले क्लोज करते हैं, तो पी का बैलेंस किधर बच रहा है, डेबिट साइड बच रहा है क्या, अट्ठारह तीन सौ प्लस नौ हजार, तो सत्ताईस तीन सौ का टोटल आ रहा है। इसमें से चौदह एक सौ माइनस ग्यारह तीन सौ, तो इसका बैलेंस बच रहा है, दूसरे पेन से लिख लेते हैं उन्नीस सौ, ठीक है। और आर का उधर बचेगा, तो टोटल देख लेते हैं कितना है, दो सौ प्लस पैंतालीस सौ प्लस ग्यारह तीन सौ, तो टोटल आ रहा है सोलह। और बैलेंस देख लेते हैं कितना बच रहा है यहाँ पे, माइनस ग्यारह एक सौ माइनस तीन, उन्नीस सौ। तो देखो ये बैलेंसेस बच रहे हैं। तो क्वेश्चन कुछ नहीं बोलता तो हम कैश या बैंक का यूज करते हैं, बट यहाँ पे उसने करंट अकाउंट यूज करने बोला हुआ है, तो हम लोग करंट अकाउंट का यूज करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे पीस करंट अकाउंट और यहाँ लिखेंगे बाय आर्स करंट अकाउंट, ठीक। तो बस ऐसे आपको ये सवाल करना था, तो बस इतना ही क्वेश्चन था। तो सेम वही है, छह नंबर का सवाल है। अ, तो मैं मान लेता हूँ कि दो नंबर रिवैल्यूएशन के होंगे, बाकी चार नंबर आपके पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के होंगे। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number twenty five. Question number twenty five क्या कहता है question, A B and C were partners sharing profit and loss in the ratio of five is to three is to two, ठीक है। A died on thirtieth June, A की डेथ हो गई कब, थर्टीएथ जून टू थाउजेंड नाइनटीन को, right. Entry for treatment of goodwill after his death was passed as follows. तो हमने गुडविल की एंट्री क्या पास कर रखी है, ये पास कर रखी है, B's capital account debit one lakh eighty, C's capital account debit one lakh twenty, to A's capital account तीन लाख। तो ये हमने गुडविल की एंट्री पास कर रखी है, ठीक है। नीचे कहता है A's profit till the date of death was estimated as rupees one lakh twenty thousand. तो ये भी अच्छी बात हो गई, उसने आपको ये भी करके बता दिया, उसने आपको ए का profit share till the date of death भी निकाल के बता दिया, वरना ये आपको अक्सर खुद से कैलकुलेट करना पड़ता है। Based on the average profit of three years, ठीक है, पिछले तीन साल के एवरेज प्रॉफिट्स के बेसिस पर हमने फाइनल कैलकुलेशन ये कर दी। Final dues payable to A's executor on the date of death was calculated as eight lakh forty. ओहो, उसने ये भी बता दिया कि फाइनल कितना ड्यू है ए का जो ए के एग्जीक्यूटर में ट्रांसफर किया जा रहा है आठ लाख चालीस का, ये भी उसने बता दिया। Out of which two lakh forty thousand was paid immediately by giving him furniture valued for the same. तो आठ लाख चालीस में से हमने हाथ के हाथ दो लाख चालीस का फर्नीचर पकड़ा दिया ए के एग्जीक्यूटर को। And balance was to be paid in three equal annual installments starting from thirtieth June two thousand twenty. तो तीस जून दो हज़ार बीस से हमको, अ, अपनी इंस्टॉलमेंट्स पे करनी है और बचा हुआ अमाउंट जो है वो बेसिकली हमें तीन इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट्स में पे करना है। तो एक बार ऐसे ही देख लेते हैं रफ रफ वे में कि आठ लाख चालीस देने थे जिसमें से दो लाख चालीस हमने फर्नीचर के फॉर्म में दे दिए, तो बच गए छह लाख। तो इस छह लाख को हमें तीन एनुअल इंस्टॉलमेंट्स में पे करना है। तो कितने के इंस्टॉलमेंट पर बनेंगे? दो लाख, दो लाख और दो लाख के। चलो, together with interest rate as specified in section 37 of Indian Partnership Act 1932। और कितना इंटरेस्ट रेट स्पेसिफाइड है सेक्शन 37 में? 6% पर एनम। तो बेसिकली आपको 6% पर एनम का इंटरेस्ट भी लगाना, ये आपसे सवाल कह रहा है। अब रिक्वायरमेंट पढ़ो क्या है। Pass necessary journal entry for profit share to be credited to A's capital. तो हमने जो एक लाख बीस का प्रॉफिट का शेयर निकाला था, इसको ए को देने की एंट्री करो, बेसिकली ये बोल रहा है। And also prepare A's executors account till final settlement. A का एग्जीक्यूटर अकाउंट भी बनाना है। तो सबसे पहले इस सवाल में आप अपने आप से एक सवाल पूछो, आप अपने आप से एक सवाल पूछो, क्या कि सर इस सवाल में हमको ये जो गुडविल की एंट्री है ये क्यों दे रखी है? ये गुडविल की एंट्री हमें क्यों दे रखी है? क्या रेलिवेंस है? क्या पढ़ के आपको कुछ अभी तक रेलिवेंस दिखा? क्योंकि देखो उसने सारे, सारी कैलकुलेशन खुद कर रखी है, उसने प्रॉफिट का शेयर भी खुद निकाल रखा है और उसने फाइनल अमाउंट जो, जो ड्यू अमाउंट है वो भी निकाल रखा है। तो सारी कैलकुलेशन तो उसने ऑलरेडी खुद ही कर रखी है क्वेश्चन ने। तो ये गुडविल की एंट्री देने का क्या रेलिवेंस है? तो दो सेकंड का टाइम लेके आप, आप थोड़ा सा सोचो, अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ। इसी से आपका आईक्यू टेस्ट होता है, आईक्यू चलता है, भी दिमाग ऐसे ही चलता है आपका कि क्यों ये आपको दे रखा है। चलो सोचो जरा। तो पता नहीं आप में से कितने बच्चों को जवाब मिला, बट नहीं मिला तो मैं बता देता हूं ये क्यों दे रखा है। आपसे क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या बोल रखी है उसने? उसने बोल रखा है कि प्रॉफिट शेयर क्रेडिट करने की एंट्री दो। तो प्रॉफिट शेयर क्रेडिट करने की जो आपको एंट्री सिखा रखी है, अगर आप लोगों ने ढंग से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा यहां पे आपको दो केसेस बताए जाते हैं। आपको यहां दो केसेस बताए जाते हैं। एक बताया जाता है व्हेन प्रॉफिट शेयर चेंजेस या डज नॉट चेंज, बोल देता हूं पहला डज नॉट चेंज, मतलब पुराने पार्टनर्स का प्रॉफिट शेयर चेंज नहीं होता। और दूसरा केस आपको बताया जाता है व्हेन प्रॉफिट शेयर चेंजेस, है ना। जब प्रॉफिट शेयर चेंज नहीं होता तो हम simply profit and loss suspense account वाली एंट्री कर देते हैं, मतलब एक एंट्री करनी होती है। लेकिन अगर प्रॉफिट शेयर चेंज हो रहा होता है तो यहां पे आपके पास फिर से दो ऑप्शन हो जाते हैं। क्या दो ऑप्शन होते हैं? या तो आप दो अलग-अलग एंट्री करो, पहले आप पीएनएल सस्पेंस से एंट्री करो और फिर आप पीएनएल सस्पेंस को गेनिंग रेशियो में ट्रांसफर करो, गेनिंग रेशियो में ट्रांसफर करो पुराने पार्टनर्स में या कंटिन्यूइंग पार्टनर्स में। या फिर आपका पास एक ज्यादा बेटर तरीका होता है, हम बोलते हैं कि अगर प्रॉफिट है तो गेनिंग टू सैक्रिफाइसिंग वाली एंट्री करो, अगर लॉस है तो सैक्रिफाइसिंग टू गेनिंग वाली एंट्री करो।
तो ये आपका पूरा कॉन्सेप्ट होता है। तो पता ही ये एंट्री वो देके क्या बता रहा है, वो आपको बोल रहा है कि चेक कर लो भाई कि प्रॉफिट शेयर चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा, ये चेक कर लो आप, क्योंकि अकॉर्डिंगली आपको फिर एंट्री करनी पड़ेगी ये वाली। इन दोनों में से कौन सी केस की एंट्री करनी है आपको डिसाइड करने के लिए चेक करना पड़ेगा कि प्रॉफिट शेयर चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो आप इस गुडविल की एंट्री से चेक करो। अब वो आप कैसे चेक करोगे? गुडविल की एंट्री में आपको पता है, गुडविल की एंट्री में आपको पता है कि जो कंटिन्यूइंग पार्टनर्स को हम डेबिट करते हैं वो गेनिंग रेशियो में करते हैं, ये बात आपको पता है। तो इससे आपका गेनिंग रेशियो पता लग जाएगा कि अगर 3 लाख का गुडविल जो है वो हमने ऐसे ऐसे डेबिट किया हुआ है तो इसका मतलब कि हमारा गेनिंग रेशियो कितना होगा, एटीन इज टू ट्वेल्व, या और सिंप्लीफाइड वे में बोल दूं तो थ्री इज टू टू, ये होगा गेनिंग रेशियो। और अब एक बार जरा बी और सी का आपसी रेशियो देख लो पुराना, बी और सी का आपसी रेशियो भी एक बार चेक कर लो कितना आ रहा है, three is to two, three is to two, यानी गेनिंग रेशियो ओल्ड रेशियो के बराबर है, बी और सी के ओल्ड रेशियो के बराबर है गेनिंग रेशियो। इसका मतलब क्या हो गया कि इसका मतलब ये हो गया कि प्रॉफिट शेयर हमारा चेंज नहीं हो रहा, प्रॉफिट शेयर चेंज नहीं हो रहा। हाँ, अगर ये थ्री इज टू टू की जगह कुछ और आ जाता फिर हमारा इसका मतलब इंटरप्रिटेशन निकल जाता कि प्रॉफिट शेयर चेंज हो रहा है। तो आप फंस सकते हो एग्जाम में, वो आपको यहाँ पे चेंज करके बता सकता है, वो प्रॉफिट शेयर चेंज कर सकता है, आप मिस कर जाओगे आपको, क्योंकि अकॉर्डिंगली इन दोनों में से एंट्रीज करनी है, कौन सी एंट्री करनी है आपको देखने के लिए कि आपको देखना पड़ेगा कि प्रॉफिट शेयर चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो इस सवाल की अगर बात करूं तो यहां मेरा इंटरप्रिटेशन निकल गया कि हमने देख लिया कि यहां भी थ्री टू टू है ओल्ड रेशियो और यहां गेनिंग रेशियो भी थ्री टू टू है। और आपको पता है ओल्ड रेशियो गेनिंग रेशियो कब सिंपल सेम रहता है, जब प्रॉफिट शेयर चेंज नहीं होता पुराने पार्टनर्स के बीच में या कंटिन्यूइंग पार्टनर्स के बीच में, राइट। तो पहले आपको ये I hope so पहले क्लियर हो गया होगा, क्योंकि एग्जाम में इसी को चेंज करके क्वेश्चन दिया जा सकता है आपको, जहां पे प्रॉफिट शेयर वो चेंज कर सकता है, तो आप वहां पे फंस सकते हो। इसलिए मैंने आपको बता दिया कि इसका क्या रिलेवेंस है। तो इस प्रकार से आपको अपनी कॉन्सेप्चुअल थिंकिंग करनी है, ठीक है। चलो अब हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फटाफट से। चलिए जी, तो मैंने अपने फॉर्मेट्स वगैरह अपने रफ रफ वे में तैयार कर लिया, आप लोग भी तैयार कर लीजिएगा पहले, फिर मेरे साथ साथ सवाल कीजिएगा। तो पहले तो आपको प्रॉफिट शेयर देने की एंट्री करनी है, तो एंट्री करोगे और ध्यान रखना क्योंकि उसने डेट दे रखा है तो आपको डेट के साथ एंट्री करनी है। थर्टीएथ जून 2019, थर्टीएथ जून 2019 की उसने डेट दे रखी है, तो आपको डेट के साथ एंट्री करनी है। तो क्या एंट्री होगी? Profit and loss suspense account debit to A's capital account, to A's capital account. <clears throat> कितना बता रखा था उसने? 1,20,000। ठीक है, तो पहले तो आपको बस इतनी सी एक एंट्री करनी है, प्रॉपर पूरा फॉर्मेट बनाना, नरेशन के साथ करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट है जो मेन आपको काम करना है वो क्या है, ए का एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाना है, और ये अकाउंट आपको डेट के साथ बनाना पड़ेगा ध्यान से, तो प्रॉपरली बनाना। तो आ जाओ मेरे साथ साथ काम करो। इंटरेस्ट रेट याद रखना क्या यूज करना है हमको, यहां मैं लिख देता हूं ब्रैकेट में। इंटरेस्ट रेट हमें सेक्शन 37 के हिसाब से यूज करना है, 6% पर एनम का, ठीक है। चलो तो सबसे पहले थर्टीएथ जून 2019, थर्टीएथ जून 2019 को हम पहले सबसे पहले जो फाइनल ड्यू अमाउंट है ए से, अ, या ए की तरफ वो ट्रांसफर करेंगे उसके कैपिटल से। तो लिखेंगे बाय एस कैपिटल अकाउंट, जो कि उसने कितना दे रखा था, आठ लाख चालीस, आठ लाख चालीस। अब इसमें से सवाल ने बोला कि हमने इसके एग्जीक्यूटर को हाथ के हाथ क्या दे दिया, थर्टी जून 2019 हमने हाथ के हाथ उसको फर्नीचर दे दिया, हाथ के हाथ हमने फर्नीचर दे दिया, कितने वैल्यू का, दो लाख चालीस का, ठीक है। और इसके अलावा जो बाकी अमाउंट है हमने इंस्टॉलमेंट्स में दिया स्टार्टिंग फ्रॉम थर्टी जून 2020, मतलब सालाना इंस्टॉलमेंट्स में हमने बाकी पे किया। कितने नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट्स है, तीन, थ्री इंस्टॉलमेंट्स है, ठीक। चलो अच्छा, अब ध्यान रखना साल कब क्लोज हो रहा है, अकाउंटिंग ईयर कब कब क्लोज, क्लास, क्लोज हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च को। अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो रहा होगा थर्टी फर्स्ट मार्च को, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च को अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो रहा होगा। अब 30 जून से गाड़ी आगे बढ़ी, 30 जून 2019 से, तो पहला इंस्टॉलमेंट कब आएगा, 30 जून 2020 को आएगा, 30 जून 2020 को आएगा। लेकिन उससे पहले आपका अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो जाएगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को। थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को आपका अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो जाएगा। तो क्योंकि अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो रहा है तो जो भी इंटरेस्ट एक्रू हो गया होगा लोन के ऊपर वो आपको पहले अकाउंट फॉर करना पड़ेगा। तो आप लिखोगे बाय इंटरेस्ट अकाउंट। तो इसकी कैलकुलेशन करेंगे हम कैसे, तो किस अमाउंट पे होगा, आठ लाख चालीस में से दो लाख चालीस तो दे दिए, तो रिमेनिंग सिक्स लैक्स पे हम लोग इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे छह परसेंट के हिसाब से। कितने महीनों के लिए, जून से लेके 30 जून से 31 मार्च, तो, अ, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने, 9 महीने। तो 9 महीने का पहला इंटरेस्ट हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो कितना आएगा ये चेक कर लेते हैं। तो this is coming out to be twenty seven thousand, twenty seven thousand. तो बस अब क्लोजिंग बैलेंस पहले लिख लो, कितना क्लोजिंग बैलेंस हुआ अकाउंटिंग ईयर क्लोज करने पे, टू बैलेंस सीडी। तो कितना बचा, वैसे अगर आप देखोगे तो ये बच रहा है 967 माइनस 240, तो ये बच रहा है सेवन लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, नहीं सिक्स लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड बचना चाहिए ना, सॉरी, सॉरी सॉरी मैंने कुछ गड़बड़ कर दी। Six lakh twenty seven thousand बच रहा है। Six lakh twenty seven thousand बच रहा है। अपनी सहूलियत के लिए, अपनी सहूलियत के लिए आप इसमें ब्रेकअप बना के चलते रहो कि इसमें से प्रिंसिपल कंपोनेंट कितना है, इंटरेस्ट कंपोनेंट कितना है, ब्रेकअप बनाते हुए चलो, ठीक है। आप अपनी सहूलियत के लिए चाहे तो एक छोटा सा ब्रेकअप बनाते हुए चलना ब्रैकेट में। तो प्रिंसिपल कितना है, छह लाख सत्ताईस में से छह लाख का प्रिंसिपल है, इंटरेस्ट कितने का है, सत्ताईस हजार का। ये वाला सत्ताईस हजार जो है, जो अभी सिर्फ हमने पे नहीं किया, अभी सिर्फ हमने इसको एक्रू करा दिया है, तो ये सत्ताईस हजार अब आउटस्टैंडिंग है। तो छह लाख सत्ताईस में सत्ताईस हजार का तो इंटरेस्ट है नौ महीने का, और रिमेनिंग छह लाख आपका ये वाला जो छह लाख है ये प्रिंसिपल है, ठीक है। तो ये आप अपने दिमाग में कहीं पे या यहाँ पे ब्रैकेट में एक रफ वे में कर सकते हो, क्योंकि इससे आपकी कैलकुलेशन पे सिंपल रहेगी, राइट। तो ये आ गया eight lakh sixty seven thousand total. चलो अब अगले साल में बढ़ते हैं। First April 2020 by balance BD, by balance BD छह लाख सत्ताईस हजार, इसका ब्रेकअप आपने ऊपर लिख रखा है। अब 30 जून 2020 को पहला इंस्टॉलमेंट ड्यू होगा, तो 30 जून 2020 को आपको 30 जून तक का इंटरेस्ट फिर से अकाउंट फॉर करना पड़ेगा। तो निकाल लो इंटरेस्ट कितना आएगा। तो 6 लाख का प्रिंसिपल अभी आउटस्टैंडिंग है, 6% का ब्याज है, तो अप्रैल मई जून 3 महीने का आपको इंटरेस्ट और यहां पे ऐड करना पड़ेगा। कर लो, तो ये कितना आ रहा है, 9000, ये आ रहा है 9000, ठीक है। तो थर्टीएथ जून 2020 को फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे होगा टू बैंक, टू बैंक मैं ऐसे लिख देता हूं फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। तो ये कैसे कैसे पे करोगे आप, कैसे कैसे पे करोगे? तो हमने बोला था 2 लाख रुपए का तो प्रिंसिपल है, 2 लाख का तो प्रिंसिपल है, हर साल आपको दो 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 लाख करके आपको पे करना है। प्लस अब तक का कितना इंटरेस्ट ड्यू हो चुका, सत्ताईस हजार का ये इंटरेस्ट हो चुका, नौ हजार का ये हो चुका, तो कितना इंटरेस्ट हो चुका है, छत्तीस हजार। तो प्लस छत्तीस हजार का जो इंटरेस्ट अभी तक का ड्यू हो चुका है वो भी इसमें ऐड करके हम लोग पे करेंगे। तो ये कितना आ जाएगा, ये आएगा दो लाख छत्तीस हजार, ठीक है। चलो मैं एक काम करता हूं, आगे बढ़ने से पहले इस अकाउंट को और नीचे तक खींच देता हूं, क्योंकि अभी कहानी काफी आगे तक जाने वाली है। तो मैं काफी आराम से इसको नीचे तक खींच देता हूं। चलो हो सकता है अभी और भी खींचना पड़े, बट खींच लेंगे, कोई बात नहीं। चलो तो 30 जून 2020 से अब कहानी आगे बढ़ेगी। तो अगले 30 जून 2021 से पहले हमारा फिर से अकाउंटिंग ईयर क्लोज का डेट आ जाएगा 31 मार्च 2021 को। तो फिर से हमको यहां पे इंटरेस्ट को एक्रू करना पड़ेगा। अच्छा, अब इंटरेस्ट किस पे निकालोगे, इंटरेस्ट किस पे निकालोगे? अभी तक तो 6 लाख रुपए का प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग था, उसमें से अब आपने 2 लाख का प्रिंसिपल तो पे कर दिया, तो अब रिमेनिंग कितना बच गया प्रिंसिपल आपका, 4 लाख।
अब आप चार लाख पे छह परसेंट के हिसाब से नौ महीने का इंटरेस्ट निकालोगे, ठीक है। तीस जून 2020 से इकतीस मार्च 2021 नौ महीने का इंटरेस्ट आप निकालोगे। तो ये कितना आ गया, ये आ रहा है अठारह हजार। This is coming out to be eighteen thousand, ठीक। तो अब इकतीस मार्च 2021 को देख लो कि आपका बैलेंस सीडी कितना है, बैलेंस सीडी कितना है एक बार चेक कर लेंगे। तो छह सत्ताईस प्लस नौ प्लस अट्ठारह माइनस दो छत्तीस, तो ये बच रहा है चार लाख अट्ठारह हजार, चार लाख अट्ठारह हजार। और इसको आप फिर से वही वेरीफाई कर सकते हो कि इसमें से प्रिंसिपल कंपोनेंट कितना है, ये वाला चार लाख, चार लाख तो प्रिंसिपल कंपोनेंट है, प्लस इंटरेस्ट कंपोनेंट भी है कुछ, कितना, ये अट्ठारह हजार, क्योंकि इसके अलावा के बाकी इंटरेस्ट तो हम पे कर चुके हैं फर्स्ट इंस्टॉलमेंट में, तो बस अब ये वाला अट्ठारह हजार का जो इंटरेस्ट है ये आउटस्टैंडिंग है, तो चार लाख अट्ठारह का ये ब्रेकअप हो गया, ठीक। तो अकाउंट क्लोज कर दो, तो टोटलिंग भी करते हुए चलना, छह छत्तीस, six forty six, six fifty two आ रहा है शायद, six forty six plus eighty, एक सेकंड, छह सत्ताईस प्लस नौ में टोटल हाथ के हाथ लिख के चलूंगा, six lakh fifty four, sorry six lakh fifty four, ठीक है जी। अच्छा, फर्स्ट अप्रैल 2021 पे आ जाओ, बाय बैलेंस बीडी चार लाख अट्ठारह हजार, चार लाख अट्ठारह हजार। चलो अब क्या होगा, एक अप्रैल से कहानी आगे बढ़ेगी, तो आपका सेकेंड इंस्टॉलमेंट की डेट आ जाएगी थर्टी जून 2021, तो फिर से आपको थर्टी जून 2021 तक का इंटरेस्ट और लेना पड़ेगा, है ना, और लेना पड़ेगा। तो कैसे निकालोगे, वही चार लाख का भी प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग है, छह परसेंट का इंटरेस्ट का रेट है और तीन महीने का आपको इंटरेस्ट लेना है। चलो तो ये निकाल लेते कितना आ रहा है, ये आ रहा है छह हजार, छह हजार, ठीक है। तो तीस जून 2021 को आपका आ गया टू बैंक सेकंड इंस्टॉलमेंट। ये कैसे लोगे आप, तो दो लाख का वही हर साल दो लाख का तो आपका प्रिंसिपल जा ही जा रहा है, प्लस अब तक का आप इंटरेस्ट देख लो कितना हो गया जो अनपेड है, ये किया अट्ठारह हजार, ये एक छह हजार, तो चौबीस हजार का इंटरेस्ट अभी अनपेड है। तो कितना मेरा इंस्टॉलमेंट जाएगा, दो लाख चौबीस हजार, दो लाख चौबीस हजार, ठीक। चलो फिर तीस जून 2021 से कहानी आगे बढ़ेगी, अगला साल क्लोज हो जाएगा इकतीस मार्च 2022, तो फिर से आप वही इंटरेस्ट ड्यू करोगे, इंटरेस्ट ड्यू करोगे। तो अब कितना प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग है, चार लाख में से दो लाख पे हो चुका, तो अब सिर्फ दो लाख बचा है, तो दो लाख पे छह परसेंट के हिसाब से नौ महीने का इंटरेस्ट आप निकाल लोगे, निकाल लो, तो ये आ रहा है नौ हजार, तो अब क्लोजिंग बैलेंस देख लो कितना बच रहा है इकतीस मार्च 2022 को, टू बैलेंस सीडी। तो टोटल कर लो कितना आ रहा है, चार अट्ठारह प्लस पंद्रह, चार तैंतीस आ रहा है टोटल। तो मैं हाथ के हाथ लिख लेता हूं आपके, माइनस दो चौबीस, ये बच रहा है दो लाख नौ। अच्छा, इसका भी ब्रेकअप कितना होगा, इसका ब्रेकअप कितना होगा, तो दो लाख तो प्रिंसिपल का आउटस्टैंडिंग है प्लस नौ हजार इंटरेस्ट का आउटस्टैंडिंग है। ठीक, चलो बढ़ो आगे। फर्स्ट अप्रैल 2022, फर्स्ट अप्रैल 2022 को बाय बैलेंस बीडी दो लाख नौ हजार। बस अब तो कहानी खत्म हो रही है। तीस जून 2022 थर्ड और लास्ट इंस्टॉलमेंट का डेट आ गया। By interest account, by interest account तो कितना है, दो लाख का प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग है, छह परसेंट के हिसाब से तीन महीने का इंटरेस्ट आपको निकालना है, निकाल लो भाई। तो यार है तीन हजार, तीन हजार बस। अब तो जो भी बच गया अमाउंट, बचे हुए अमाउंट को आपको पे करना है थर्ड इंस्टॉलमेंट, क्योंकि लास्ट इंस्टॉलमेंट है। तो कितना बच रहा है अब, दो लाख बारह हजार शायद, दो लाख बारह हजार। और इसका भी आप वैसे ब्रेकअप देख सकते हो कितना ब्रेकअप होगा। दो लाख का तो प्रिंसिपल पे कर रहे होंगे, बचा हुआ लास्ट प्रिंसिपल प्लस अनपेड जो भी इंटरेस्ट है ये नौ हजार और ये तीन हजार, टोटल कितना हुआ बारह हजार। तो ये बारह हजार हम लोग इंटरेस्ट का पे कर रहे होंगे। ठीक है, तो वैसे तो बैलेंसिंग फिगर से आंसर आ जाएगा, बट आप इसको टैली भी कर सकते हो साथ साथ। तो बस अकाउंट क्लोज, कहानी खत्म, पैसा हजम। ठीक, तो बस ये सवाल आपका पूरे छह नंबर का था। एक बार आपको मार्किंग स्कीम दिखा दें क्या, वही प्रॉब्लम है मार्किंग स्कीम में उन्होंने ब्रेकअप ही नहीं दे रखा कि किसके कितने हैं, बट आप फिर भी चेक कर सकते हो अपने आंसर को। आप आंसर को यहां से टैली कर लेना, बिल्कुल डिट्टो, बिल्कुल परफेक्टली मैच कर रहा है, सब कुछ बिल्कुल ठीक है। चलिए अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, पार्ट ए के और अपने इस सिक्स मार्कर के और इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 26, Health to Wealth Limited had share capital of rupees 80 lakhs divided into shares of rupees 100 each. तो 80 लाख रुपए की शेयर कैपिटल थी कंपनी के पास and 20,008% debentures of rupees 100 each as part of capital employed. तो कंपनी की कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे कैसे डिवाइडेड थी? 80 लाख रुपए के तो कैपिटल था शेयर कैपिटल, और, आ, 20,000 के डिबेंचर्स थे ऑफ 100 ईच, मतलब कितने हो गए 20 लाख रुपए। ठीक है, तो 80 प्लस 20 that is 1 crore रुपए की कैपिटल एम्प्लॉयड थी कंपनी के पास। फिर कहता है question, the company need additional funds of rupees 55 lakhs for which they decided to issue debentures in such a way that they got required funds after issuing debentures of the same class as earlier at 10% premium. तो थोड़ी अंग्रेजी अच्छे से नहीं लिखी उन्होंने, बट वो ये कहना चाह रहे हैं कि कंपनी को 55 लाख रुपए और चाहिए थे, 55 लाख रुपए और चाहिए थे। तो इसके लिए कंपनी ने क्या किया, जो क्लास ऑफ डिबेंचर्स पहले इशूड थे वही और इशू करे। तो कौन से क्लास ऑफ डिबेंचर्स पहले से इशूड थे? 8% डिबेंचर्स। तो इतनी लंबी कहानी घुमा घुमा के बोल रहा है वो, सिंपल भाषा में कह रहा है कि कंपनी ने 8% डिबेंचर्स इशू करे। अच्छा, वो भी कैसे इशू करे? 10% प्रीमियम पे। तो ये कितने रुपए के डिबेंचर्स थे? 100 रुपए के फेस वैल्यू के डिबेंचर्स थे और 10% के प्रीमियम पे इशू करे, यानी 10 रुपए के प्रीमियम पे इशू करे। तो इशू प्राइस कितनी हो गई मेरी? 110 की। तो वो कह रहा है कि पूरा जो मेरे को इशू प्राइस मिलना चाहिए, जो भी इशू प्राइस के हिसाब से टोटल मुझे पैसा मिलना चाहिए, वो कितना मिलना चाहिए? 55 लाख रुपए। ये आपसे अंग्रेजी में कहना चाहता है। होप आप समझ गए होंगे कि अगर मैं 110 रुपए पे डिबेंचर्स इशू करता हूं तो 110 रुपए के हिसाब से मेरे पास टोटल 55 लाख रुपए कैश में आ जाने चाहिए। ठीक है, चलो। These debentures were to be redeemed at 20% premium after 4 years. तो ये 20% प्रीमियम पे रिडीम होने थे। These debentures were issued on 1st of October 2021. तो डेट ऑफ इशू भी बता दिया उसने, 1st अक्टूबर 2021। जब भी डेट्स बताए तो केयरफुल रहना, क्योंकि जनरल एंट्रीज में फिर हम लोग अकॉर्डिंगली डेट्स डालेंगे। You are required to pass entries for issue of debentures. तो पहले आपको डिबेंचर्स इशू करने की एंट्री करनी है। Prepare loss on issue of debenture account assuming there was existing balance of securities premium account of rupees दो लाख अस्सी। तो कह रहा है कि मानो कि अभी एग्जिस्टिंग बैलेंस भी हमारे पास 2,80,000 का, ये मान के आप loss on issue of debenture का अकाउंट भी बनाओ। और lastly pass entries for interest on debenture on thirty first March 2022 assuming interest is payable on thirtieth September and 31 March every year. मतलब हर छह छह महीने के अंतराल में हम इंटरेस्ट पे करते हैं। ठीक है, तो वैसे देखो कहानी इतनी बना रखी है बट क्वेश्चन इतना कोई डिफिकल्ट है नहीं, बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। मैं बोलूँगा आपसे एक ही थोड़ा सा बस केयरफुली आपको काम करना है, क्या नंबर ऑफ डिबेंचर्स जो इशू हो रहे हैं उसकी कैलकुलेशन ध्यान से करनी है, वो मैं आपको बता देता हूं। देखो क्वेश्चन नंबर 26 कर रहे हैं हम लोग। देखो तो क्वेश्चन ने बोला है कि हम जितने भी नंबर ऑफ डिबेंचर्स इशू करेंगे वो इशू करेंगे 110 रुपए के प्राइस पे। तो जब मैं इशू कर दूंगा तो मेरे पास टोटल कितने रुपए आ जाने चाहिए, मेरे पास टोटल 55 लाख रुपए आ जाना ही चाहिए। तो ये मेरी काइंड ऑफ इक्वेशन बन गई। तो आप निकाल सकते हो कि मुझे कितने नंबर ऑफ डिबेंचर्स इशू करने चाहिए कि मेरे पास 55 लाख रुपए आ जाए। तो बस 55 लाख डिवाइडेड बाय 110, तो ये आ जाएगा 50,000। तो that means मैं 50,000 डिबेंचर्स देखो जब इशू करूंगा 110 रुपए पे, तो मेरे पास कितना रुपए का कैश आ जाएगा, मेरे पास 55 लाख रुपए का कैश आ जाएगा। ठीक है, चलो अब इसके बेसिस पर आप पहले तो जर्नल एंट्रीज करोगे। जर्नल एंट्रीज, तो अब यहां पे क्योंकि डेट्स दे रखी है तो आपको डेट्स के साथ एंट्री करनी है। तो फर्स्ट अक्टूबर 2021 को हम इशू कर रहे हैं, तो क्या एंट्री होगी, बैंक अकाउंट डेबिट। अब उसने यहाँ पे एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, इंस्टॉलमेंट्स की कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं दी, तो हम मानेंगे कि सारा का सारा पैसा हम लोग एक साथ लमसम में ले रहे होंगे। तो अकॉर्डिंगली मेरी एंट्री क्या बन जाएगी, bank account debit to debenture application and allotment account. तो ये कितना आ गया, ये 55 लाख आ गया। 50,000 डिबेंचर 110 पे हम इशू कर रहे हैं, तो 55 लाख रुपए मेरे पास बैंक में पैसा आ गया। ठीक है, अच्छा अगली एंट्री अलॉटमेंट के टाइम सेम डेट डाल देते हैं, debenture application and allotment account debit 55 lakh. अच्छा ये डिबेंचर्स रिडीम होने हैं, ये डिबेंचर्स रिडीम होने हैं 20% पे, तो उसके लिए हमको एक loss on issue of debenture भी खोलना पड़ेगा। तो loss on issue of debenture account debit. तो कैलकुलेशन कर लेते हैं यहाँ पे 50,000 डिबेंचर्स हम लोग इशू कर रहे हैं, 50,000 डिबेंचर्स इशू कर रहे हैं और ये 20% प्रीमियम पे रिडीम होने हैं। तो 100 रुपए के डिबेंचर है, 20% प्रीमियम पे होने हैं, मतलब 20 रुपए के प्रीमियम पे रिडीम होने हैं, तो इंटू 20, तो ये आ जाएगा आपका 10 लाख, 10 लाख। ठीक है, to 8% debenture account, to 8% debenture account. तो यहां तो फेस वैल्यू आएगी, तो 50,000 डिबेंचर्स हैं, 100 रुपए की फेस वैल्यू है, तो ये कितना आ गया, ये आ गया 50 लैक्स। प्रीमियम पे इशू हो रहा है, तो प्रीमियम कहां चला जाएगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट में। चलो तो 50,000 डिबेंचर्स हैं, 10 रुपए के प्रीमियम पे इशू हो रहे हैं, तो ये कितना आ गया, 5 लाख।
और जो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन है उसकी एक हम लाइबिलिटी भी क्रिएट कर देंगे, तो premium on redemption of debenture account. तो यहाँ कितना आएगा, सेम आएगा, मैं दोबारा नहीं लिखता, ये 10 लाख रुपए जो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन है वो आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपकी इशू की एंट्री खत्म। बी में उसने बोला था loss on issue of debenture account बनाओ, चलो वो भी बना लेते हैं। चलो जी, loss on issue of debenture account, loss on issue of debenture account. ठीक, तो पहले तो फर्स्ट अक्टूबर 2021 को पोस्टिंग करेंगे हम लोग जो हमने ऊपर इशू के टाइम पे करी। तो लॉस किस वजह से डेबिट हो रहा था, premium on redemption on debentures की वजह से, premium on redemption of debentures की वजह से लॉस मेरा डेबिट हो रहा था। देख सकते हो इस वाली एंट्री में ये, तो बस इसकी पोस्टिंग करनी है इसकी 10 लाख की, तो कर लो। एक मिनट, ठीक है। अच्छा, अब साल के अंत में, साल के अंत में हम इसको राइट ऑफ करेंगे, लॉस को राइट ऑफ करेंगे। अब लॉस कैसे राइट ऑफ होता है, जितना सिक्योरिटीज प्रीमियम में पड़ा है उतना तो हम प्रीमियम से राइट ऑफ कर देते हैं, अब बैलेंस हम लोग statement of profit and loss से करते हैं। तो अब देखो मेरे पास प्रीमियम पड़ा कितना है, मेरे सिक्योरिटीज प्रीमियम में कितना पैसा पड़ा है, एक बार चेक कर लो कि मेरे सिक्योरिटीज प्रीमियम में पैसा कितना पड़ा है। तो क्वेश्चन ने बोला था कि एग्जिस्टिंग बैलेंस अभी मेरे पास कितना है, 2,80,000 का, 2,80,000 का एग्जिस्टिंग बैलेंस है। प्लस जब मैंने डिबेंचर्स प्रीमियम पे इशू करे तो मैंने और प्रीमियम क्रेडिट कर दिया 5 लाख रुपए का, प्लस 5 लाख। टोटल कितना सिक्योरिटीज प्रीमियम में अब मेरे पास पैसा पड़ा होगा, 7,80,000। तो देखो मेरे को लॉस कितना राइट ऑफ करना है, सात, अ, 10 लाख रुपए का, तो उसमें से 7,80,000 तो मैं कहां से राइट ऑफ कर दूंगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम से। अब बैलेंस पोर्शन जो है वो मैं कहां से राइट ऑफ कर दूंगा, statement of profit and loss से। तो कितना बैलेंस बच गया, 2,20,000। तो इस प्रकार से मेरा ये अकाउंट बन जाएगा।
ठीक है जी। अच्छा, सी में उसने interest of debenture, interest on debentures के लिए एंट्री मांगी थी, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स की उसने जर्नल एंट्रीज मांगी थी। तो फटाफट से कर लेते हैं, ये फटाफट से कर लेंगे। तो पहले थर्टी, उसने बोला था कि 31 मार्च 2022 की एंट्री करना, तो 1 अक्टूबर को वैसे भी इशू हो रहा है, 1 अक्टूबर को इशू हो रहा है, है ना। तो पहला इंटरेस्ट तो वैसे भी 31 मार्च को ड्यू पड़ेगा, और वैसे भी क्वेश्चन ने भी बोला हुआ है कि आपको 31 मार्च 2022 के पे इंटरेस्ट की एंट्री करनी है। तो क्या एंट्री होती है? Interest on debenture account debit to debenture holders account, to debentures holder account. तो इंटरेस्ट कितना लेंगे हम लोग? तो फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होता है इंटरेस्ट। कितने फेस वैल्यू का डिबेंचर हमने इशू कर रखा है? 50 लाख का, है ना, प्लस पुराना भी तो है, एक मिनट, पुराना भी तो है, पुराने कितने मेरे पास? 20,000, मतलब 20 लाख के मेरे पास पुराने भी है, 20 लाख के डिबेंचर्स मेरे पास पुराने भी है। तो हमारे पास पुराना डिबेंचर भी है भाई, पुराना डिबेंचर भी है, मैं चेक कर रहा था तो इन्होंने कंसिडर नहीं कर रखा मेरे ख्याल से। चलो हम अपने हिसाब से करते हैं एंट्रीज। तो अब मेरे पास कितने डिबेंचर्स है भाई? 20,000 तो पुराने हैं और 50,000 मैंने और इश्यू करे, तो 70,000 डिबेंचर्स है मेरे पास। तो अगर आप ऐसे देखोगे मेरे पास अब 70,000 डिबेंचर है 100 रुपए के फेस वैल्यू के, इस पे 8% का डिबेंचर का इंटरेस्ट का रेट है, इंटू कितने महीनों के लिए? 6 महीनों का इंटरेस्ट लगेगा, क्योंकि 6-6 महीने में पे कर रहे हैं हम लोग। तो एक बार जरा निकालो कितना आ रहा है, 70 लाख का 4%। तो वैसे देखो ये आ रहा है 2,80,000। तो पहले मैं एंट्री पूरी कर लेता हूं, फिर देखते हैं क्वेश्चन में आंसर में उन्होंने क्यों नहीं कर रखा, अगर मैं पकड़ पाऊं तो। बट ऐसे देख के मुझे लग रहा है कि कुछ गड़बड़ हो रखी है, ठीक है। एनीवे पहले हम लोग इसको निपटा लेते हैं, फिर डिबेंचर होल्डर को हम लोग डेबिट करते हैं टू बैंक। तो पहले हम लोग डिबेंचर इंटरेस्ट ड्यू करते हैं, फिर उसको पे कर देते हैं। अच्छी बात यह है कि आप लोगों के सिलेबस में टीडीएस का चक्कर नहीं डाल रखा, तो आपको टीडीएस के चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है, राइट। और लास्टली काम यहां पे खत्म नहीं होता, साल का अंत हो गया है तो सारे खर्चे हम लोग पीएनएल में ट्रांसफर करते हैं। तो उसी प्रकार से जो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर भी है ये भी हमको पीएनएल में ट्रांसफर करना चाहिए, 2,80,000, ठीक है। तो वैसे मेरे हिसाब से ये आंसर इसका होना चाहिए, बट एक बार क्वेश्चन की लैंग्वेज जरा मैं पढ़ लेता हूँ वापस से कि उसने कहीं हिंट दे रखा था कि सिर्फ नए डिबेंचर्स की इंटरेस्ट की आपको एंट्री करनी है। Pass entries for interest on debenture on thirty first March 2022 assuming interest is payable on thirtieth September and thirty first March. तो देखो लैंग्वेज में तो उसने कहीं पे भी नहीं बोला कि आपको सिर्फ नए डिबेंचर्स की इंटरेस्ट की एंट्री करनी है। भाई अब ऐसा थोड़ी है कि आपने नए डिबेंचर्स इशू कर दिए तो आप पुराने वालों को भूल जाओगे, पुराने डिबेंचर्स को भूल थोड़ी जाओगे, उनको भी तो आप इंटरेस्ट दोगे। तो जब आपके पास पुराने 20,000 डिबेंचर्स भी थे और अब कंपनी ने और पचास हजार डिबेंचर्स इशू करे तो अब कंपनी को तो पूरे सत्तर हजार डिबेंचर्स पे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा ना। या तो क्वेश्चन ने उसने क्लियरली बोला होता कि आपको सिर्फ नए डिबेंचर्स की इंटरेस्ट की एंट्री करनी है तो तो अलग बात थी, बट ऐसा तो उन्होंने नहीं बोला। तो अगर आप मार्किंग स्कीम में चेक करोगे जो उन्होंने बेसिकली आंसर दे रखा है cbse ने, तो इसमें I think ये चीज ये मिस कर गए। क्वेश्चन तो उन्होंने बढ़िया बना दिया है ना, लेकिन वो ये छोटी सी चीज मिस कर गए, है ना। आप अगर देखोगे तो आप इन्होंने डिबेंचर इंटरेस्ट दो लाख रुपए का लिया, तो दो लाख उन्होंने कैसे लिया? जो नए पचास लाख के डिबेंचर्स हैं उस पर उन्होंने आठ परसेंट छह महीने का लगाया, ठीक है, तो ये कितना आ रहा है? दो लाख। बट पुराने वालों को बेचारों को भूल गए ये। एनीवे, बट मेरे हिसाब से तो आंसर ऐसे ही होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन की लैंग्वेज में कहीं पे भी ऐसा नहीं लग रहा पढ़ के कि आपको सिर्फ नए डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट देना, पुरानों को नहीं देना, और पुरानों को आप दोगे, ठीक है। तो एनीवे मेरे हिसाब से एंट्री ये होनी चाहिए, ये आंसर होना चाहिए, राइट। चलिए, तो बस इसी के साथ आपका पार्ट ए खत्म हो जाता है, पार्ट ए इज खत्म। अब आपका पार्ट बी बच गया ट्वेंटी मार्क्स का, सिक्सटी मार्क्स वाला पोर्शन आपका खत्म हो गया, राइट। तो पार्ट सी जो, सॉरी पार्ट बी जो है आपका, वो हम थर्ड पार्ट में अपनी कवर करने की कोशिश करते हैं। तो मैं नेक्स्ट पार्ट में अब इसका बैलेंस पोर्शन करा दूंगा, राइट। तो मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो मुझे अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, हंसी खुशी रहिए, एक दूसरे की मदद करते रहिए और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम अपना सैंपल पेपर का बैलेंस पार्ट भी सॉल्व कर लेंगे। तब तक के लिए bye bye and take care और happy new year to all the students. चलिए बाय बाय।